उसने अपना सब कुछ उस बंदी के नाम कर दिया, अपनी सारी प्रॉपर्टी लुटा दी, अपना सब कुछ दे दिया।
अच्छा।
उस लड़की ने उसके ऊपर दुनिया भर के केसेस लगा के उसको जेल में डाल दिया।
अच्छा।
उसके बावजूद भी उस व्यक्ति की डिमांड क्या थी आपको पता है? एक बार, सिर्फ एक बार मुझे मेरी वापस वही वाली पोजीशन पे खड़ा करवा दीजिए। क्यों? क्योंकि मुझे फिर उसके साथ एक रात काटनी है। Rahu की दशा महादशा के अंदर अगर किसी का रिलेशन बना है तो वो टूटेगा ही टूटेगा।
अच्छा।
जहां आप लोगों की कैलकुलेशंस खत्म होती है वहां Rahu शुरू होते हैं।
तो welcome to Tarun Sharma show again. और हम लोग आज भी साथ बैठे हैं ABHAY JI के और trishla जी के, और हम लोग बात कर रहे थे Rahu में। एज प्रॉमिस ये पार्ट टू है, तो हम वहीं से शुरू करेंगे जहाँ पे हमने ख़त्म किया था पिछला पार्ट। और ट्रिशला मैम हमें बताने वाली थी Rahu को लेके एक बहुत ही सही घटना, तो हम वहीं से शुरू करते हैं। तो trishla जी प्लीज़।
ये एक बहुत फेमस पर्सनालिटी की कहानी है और बहुत नाम और शोहरत में रहने वाला व्यक्ति, शुक्र की नगरी में काम और काफ़ी फेमस, और उसके फ़ैन फॉलोइंग भी बहुत थी।
अच्छा।
तो नेचुरली क्या होता है कि जब आपकी बहुत फ़ैन फॉलोइंग होती है ना, तो आपको एक उनके साथ फोटोग्राफ्स और ये सब बहुत कॉमन है।
बिल्कुल।
हमें ही रोक लेते हैं लोग, तो फिर उनकी बात तो बहुत अलग है कि मैम एक फ़ोटो खींच लें। और इन जनरल मेरे ख्याल से कोई भी अच्छा इंसान होगा वो मना नहीं करेगा, वो कहेगा अच्छा ठीक है आप खींच लीजिए, कोई बात नहीं।
बिल्कुल।
बहुत अच्छा सब कुछ चल रहा था, पीक पर सारी चीज़ें थी, धीरे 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 करके चीज़ें डाउन होने लगी।
अच्छा।
और एक टाइम ऐसा आ गया कि उस व्यक्ति को कोई पूछ ही नहीं रहा।
ओके, तो ये किस वजह से हो रहा था?
मार्केट के अंदर कोई मतलब काम देने को तैयार नहीं, जबकि लोग आपको बहुत पसंद कर रहे हैं, लोग आपसे बहुत प्यार कर रहे हैं, लोगों को आपको सुनना बहुत पसंद है, सब कुछ है।
ओके।
अच्छा ठीक है, आपको काम नहीं मिल रहा वो बात समझ में आ रही है, लेकिन आज की डेट के अंदर आप अगर कोई पोस्ट डाल रहे हो और वो पोस्ट भी आपकी उस तरीके से व्यूज नहीं दे पा रही है, तो इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है।
हम्म। बिल्कुल।
अब ऐसे में क्या होता है, जब आप नॉर्मल लोगों के पास जाओगे तो वो क्या कहेंगे, भैया आपके ऊपर किसी ने तंत्र मंत्र करा दिया, आपको किसी ने बांध दिया, आपकी एनर्जी ऐसे खराब हो गई।
बिल्कुल।
सब जगह भटकने के बाद उनको किसी ने मेरा रेफर करा तो उन्होंने मेरे से बात करी, बात करी, पूरी कुंडली देखी, कुंडली में कोई प्रॉब्लम नहीं, कहीं कोई दिक्कत नहीं।
टोक लगी हुई है।
अर्जी लगी ठाकुर जी के पास। ठाकुर जी ने मुझे बस एक ही चीज पिन करी कि इनका Rahu देखो।
अच्छा।
Rahu देखा तो समझ में आया कि ये व्यक्ति जितना ज्यादा अपनी पिक्चर्स लोगों के साथ क्लिक कराएगा,
अच्छा, उतना ही।
इसका भाग्य सोता चला जाएगा। पिक्चर्स क्या होती हैं? कैद हो जाता है ना वो मोमेंट आपका, वो वक्त जो है वो आपका एक कैद हो गया, इट्स अ मेमोरी।
हम्म हम्म
तो आप सिर्फ मेमोरीज ही बन के रह जाओगे।
बिल्कुल। ओह, ये भी अलग वो है।
बहुत कुछ है ज्योतिष में, बहुत कुछ। मतलब लोग कहते हैं, आप जब ज्योतिषी बात करते हैं, हमारी फील्ड के लोग जब कोई चीज बताते हैं तो लोग कहते हैं अंधविश्वास है, चीजें बहुत गलत। नहीं नहीं, ये देखिए थ्योरी तो पहले ही लिखी जा चुकी है, जब उनको प्रैक्टिकली किसी के जीवन के साथ जोड़ा जाता है तब पता चलता है कि वो कितनी असरदार है, सच में ये कितना काम करती हैं।
जी बिल्कुल।
उस चीज की जब उस बच्चे की रेमेडी कराई गई, उस चीज को जब कटवाया गया, सोच नहीं सकते आप कितना शानदार रिजल्ट हाथ में था।
अच्छा, तो फिर वो वापस वहीं उसी मुकाम पे पहुंच गए।
इस तरह की जो चीजें होती है ना, ये विश्वास दिलाती हैं कि सच में हर एक चीज में बहुत ताकत है।
हम्म
बस फर्क कितना है, क्वेश्चन मार्क कहाँ है कि ये हर किसी के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है।
जी, वो केस टू केस हमें देखना पड़ता है कि किसकी कुंडली में कौन सी चीज़ कहाँ पे है।
लोगों को ठंडा पानी गर्मियों में भी सूट नहीं करता, उनका गला पक जाता है, उन्हें गले से दिक्कत होने लग जाती है।
हम्म
और मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो भरी ठंड के अंदर ठंडा पानी पी रहे होते हैं, आइसक्रीम खा रहे होते हैं।
आइसक्रीम खा रहे होते हैं।
हम नॉर्मली गर्मियों में भी एसी बहुत देर तक अगर चला के बैठ जाएं तो हमें ठंड लगती है या हमें थोड़ा सा दिक्कत होने लगती है। मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जो पूरी सर्दी पंखा और कूलर चलाए बगैर सो नहीं सकते। और लाइव एग्जाम्पल देखा, आंखों के सामने देखा है, तो मैं ये भी नहीं कह सकती ये मिथ्या है,
हाँ
ये फैक्ट है, ये रियल लोगों के साथ होने वाली चीजें हैं।
जी
तो देखिए कहीं ना कहीं कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपके ग्रह पर्टिकुलरली सिर्फ आपको दे रहे हैं,
बिल्कुल।
सिर्फ आपके लिए ही बने हैं। वो सिम्टम्स भी आपके हैं, वो थ्योरी भी आपकी है, वो प्रैक्टिकल भी आप ही कर सकते हो, कोई और नहीं कर सकता। इसीलिए बार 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 हम कहते हैं कि हर इंसान और हर चार्ट में कुछ नया होता है।
हम्म
astrology क्यों सीखनी चाहिए
ताकि आप
आपको? जितनी भी जनसंख्या है, आपको एक का भी चार्ट सेम नहीं मिल सकता, कुछ तो डिफरेंट होगा उसमें।
अच्छा अच्छा, तो ABHAY JI मेरे को एक बात आप दोनों से पूछनी थी कि अभी तक हमने जितनी भी बात करी है Rahu के बारे में, सब उसमें दिखाया बताया गया है कि भाई ये आपको डाउन ही करता है मोस्टली। तो क्या Rahu वाकई में इतना बुरा ग्रह है या इसके कुछ अच्छे इफेक्ट्स भी होते हैं?
<clears throat> नहीं, अच्छे इफेक्ट्स बिल्कुल होते हैं।
सबसे पहली बात है जी कि जहां आप लोगों की कैलकुलेशंस खत्म होती हैं वहां Rahu शुरू होते हैं।
अच्छा।
कुंडली में समझने के लिए एक एस्ट्रोलॉजर जो भी, जैसे उन्होंने बोला कि कई लोग बोलते हैं तीन महीने में बना दोगे क्या, छह महीने में बना दोगे क्या, आपको rahu ketu एक्चुअल में इतनी इजीली समझ में नहीं आएंगे जब तक आप कम से कम पाँच सात सौ चार्ट्स पे रिसर्च नहीं कर लेते।
अच्छा।
मैंने आपको हर घर के इफेक्ट्स बता रहा हूँ, <clears throat> इसके साथ इतनी चीजें जुड़ी हैं।
हम्म।
चलिए उसको भी कोर्स में सिखा दिया, उसको भी मर्ज कर लिया, फिर भी उसका इफेक्ट अलग अलग मिलेगा।
बिल्कुल।
यही तो Rahu है, इतनी इजीली समझ में आ गए तो Rahu कहां से हुए?
जी। तो इसके मतलब अगर जैसे आप आ, मैं पूछूं आपसे तो इसके क्या पॉजिटिव इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं Rahu के?
Rahu आपको बहुत जल्दी राइज करवाते हैं,
अच्छा।
शोहरत दिला देते हैं रातों रात।
Rahu आपको मटीरियल गेन्स दिलवाते हैं, जैसे उन्होंने बोला शोहरत दिलवाते हैं, राइज करते हैं, मटीरियल गेन्स दिलवाते हैं, और <clears throat> ये जिस ग्रह के साथ बैठ जाए उसकी क्वालिटीज को मल्टीप्लाई भी करते हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
अब शुभ ग्रह के साथ बैठ गए तो उसकी कुंडली के अंदर बहुत अच्छे कॉम्बिनेशन भी फॉर्म करेंगे।
अच्छा।
आपको एक छोटा सा टेक्निकल टर्म बता देता हूं। मान लीजिए किसी का Rahu पंचम भाव में बैठे हैं और उसके साथ कोई केंद्र के मालिक बैठे हैं, यानी कि सेंटर के केंद्र के मालिक बैठे हैं, तो ये बहुत बड़ा राजयोग होता है।
हम्म। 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 अच्छा।
केंद्र का मालिक त्रिकोण विद Rahu, तो ये महालक्ष्मी योगा बन जाएगा।
अच्छा।
किसी के Rahu टेंथ हाउस में लियो राशि के अंदर बैठे हुए हैं, ठीक है, और उसके ऊपर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि डल जाए तो ये मल्टी मिलियनर योगा देते हैं।
अच्छा।
अकेले Rahu आपको कहीं से कहीं पहुंचा सकते हैं, क्योंकि इन्होंने जो भी करना है एक्सेस में ही करना है,
अच्छा, योगा ही मल्टी मिलियनर है। अच्छा। हम्म।
कि क्या ना, कि क्या ना,
नुकसान भी फायदा भी।
बिल्कुल।
Rahu के क्या है, और ग्रहों के साथ आप जो काम करेंगे वो आप करेंगे कैसा, कछुए की गति का।
हम्म।
Rahu एकदम से जंप दे देंगे आपको,
अच्छा। तो ये
रातों रात। बंदा सड़क पे था, रातों रात पता लगा जी स्टार बन गया। वो एक सिंगर आई थी ना,
हम्म हम्म
वो अपनी वो जिनको हिमेश रेशमिया जी के साथ जिसने गाना गाया था।
जी।
और बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप बच्चे देख लीजिए, रात तक किसी को नहीं पता था कि ये कौन से घर में कहाँ किस तरह रह रहा है, लेकिन अगले दिन घर घर के अंदर उनको देखा जा रहा है।
हम्म।
क्या है,
Rahu.
आपने ये एक ऐप सुनी है ना, ये जो पेटीएम के बाद जो बनी थी, क्या है वो ग्रोवर साहब की, भारत पे कितनी मल्टीमिलियनर कंपनी बन गई।
फोन पे, भारत पे। बिल्कुल।
चलिए हम मानते हैं कि पेटीएम जो है वो बुध Rahu का कॉम्बिनेशन है, क्योंकि उसमें टेक्निकलिटी है, कुछ नया है।
हम्म।
भारत पे तो उसी में से निकली हुई एक लाइन है और कितनी आगे निकल गई।
बिल्कुल।
ये विदाउट Rahu पॉसिबल नहीं है, प्योर Rahu है।
अच्छा।
ठीक है, टेक्निकल वो भी है, मैं मानता हूं, लेकिन आप समझ रहे हो ना, वो एक ऐसे स्ट्रीम से निकली कि उसके बाद वो आइडिया आया,
हाँ, जबकि सिमिलर सी ही चीजें हैं।
भाई उसको सब उसको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए आया।
हम्म।
हाँ, आप और हम थोड़ी यूज करते हैं, लेकिन देखिए कितनी ऊपर फॉर्म पहुंच गई। Rahu, ये Rahu है, सडननेस, सडनली आपको गेन्स देना।
अच्छा, तो एकदम से उछाल देगा आपको,
Rahu बहुत अच्छा होगा तो ऐसा व्यक्ति बहुत सारी कंट्रोवर्सीज में फंसेगा तो सही, लेकिन उसे पकड़ कोई नहीं पाएगा।
निकल भी निकल भी जाएगा।
हम्म स्पाई, मैजिशियंस,
Rahu
अच्छा।
Rahu, आप अच्छे मैजिशियन नहीं बन सकते। Excessive fame is not possible without Rahu. आपकी कुंडली में शुक्र कितने ही अच्छे हो, आपकी कुंडली में सूर्य कितने ही अच्छे हो, बिना Rahu के एक्सेसिव फेम
अच्छा, बिना Rahu के
बल नहीं मिलेगा ना,
नहीं मिले, इतना एक्सेसिव फेम नहीं मिल पाएगा।
शाहरुख खान नहीं बन सकते आप। <laughs> अच्छा।
एक्सेस है ना ये तो एक्सेस। <clears throat> क्रिकेटर्स तो कितने सारे होते हैं जी, ग्यारह, सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, ये लिमिटेड होते हैं ना, जो जनरेशन टू जनरेशन याद रहते हैं।
हम्म। बिल्कुल। जी। तो अब हम वापस आते हैं अपने हाउसेस के ऊपर। हम लोग सिक्स्थ हाउस तक पहुंच गए थे अभी भाई। आ, आप सेवेंथ हाउस से शुरू करें।
सेवेंथ हाउस, अगर Rahu सेवेंथ हाउस में प्लेस्ड होंगे तो मैं लेमैन लैंग्वेज में जैसे आपसे Rahu की बात हो रही है तो मैंने बोला ना ऑब्सेशन, फतूर, तो जहां पर भी ये चीज ज्यादा होती है तो हम ओवर थिंक भी करते हैं।
हम्म।
वहां हमने क्या फिलोसफी फॉलो करनी है, उल्टा करना है, हमने वहां पर ज्यादा माइंड नहीं लगाना, लेकिन हम ऐसा कर नहीं पाते।
हम्म। हम्म।
तो सेवेंथ हाउस किस चीज का होता है? आपकी स्पाउस का।
हम्म।
<clears throat> तो इसमें क्या होता है, आप एक तो चाहेंगे कि हमारी पब्लिक इमेज बहुत अच्छी हो, पब्लिकली लोग हमें बड़ा एग्जाम्पल से देखें, हमें एज अ कपल, इंडिविजुअली भी आप बड़े ओवर ऑब्सेस्ड होते हो कि related to your public image, कि बस दुनिया दीन दुनिया किसने काम आना है, बट मासेस में मैं एक अच्छे से देखा जाऊं, केतु बन जाओ ना, जिसको जो सोचना है सोचना, जो अपने घर में क्यों लड़ाई करते हो।
हम्म।
साथ में ऐसे जातक अपनी स्पाउस के तरफ थोड़े से ओवर एक्सपेक्टेशंस भी रखते हैं, उन्हें लगता है कि उनकी स्पाउस उनकी बात बिना बोले भी समझ जाए, एक्सपेक्टेशन थोड़ी सी हाई रहती है, एक्सेस रहती है।
अच्छा। अच्छा। ज़्यादा होती है।
अगेन अगर आप यहां पर केतु बन जाओ, मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल एक्सपेक्टेशंस मत रखो, बट इसके अंदर डिटैचमेंट करो, ज्यादा ओवर मत थिंक करो, तो आप बहुत अच्छे Rahu का लुत्फ उठा सकते हैं।
हम्म।
नहीं तो ये प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन बनेगी।
तो मैम ये जो है, अ, अभय भाई जो बता रहे हैं कि भाई आप केतु की तरह बिहेव करो कि आप थोड़ा सा डिटैच हो जाओ, लेकिन वो इतना इजी तो है नहीं कि आप बिल्कुल इजी नहीं है कि
बिल्कुल इजी नहीं है Rahu. ये रेमेडीज बताने का मतलब ही यही है कि ये करके आपको बल मिले और आप इस चीज को समझ भी और कर पाओ।
हम्म। कंट्रोल कर सकें।
Rahu के समय, Rahu की जगह पे केतु का बर्ताव आप कर ही नहीं सकते इतनी इजीली, उसके लिए तो बहुत सिद्ध होना पड़ता है।
बिल्कुल। <laughs>
तभी तो उन्होंने स्टार्टिंग में बोला था फर्स्ट वीडियो में कि भाई अपने आप को स्पिरिचुअली अवेकन करो, मेडिटेट करो, ताकि आप ये समझ सको कि यार मैं इतना ऑब्सेस्ड या इतना फतूर किसके लिए, मैं क्यों सोच रहा हूं कि ये मेरी भावनाओं को बिना बोले समझे, दुनिया के सामने इसकी मेरी इमेज एक अलग ही जाए, चाहे घर में आके लड़ाई कर रहे हो, है ना।
जी। बिल्कुल।
तो ये चीज,
करते ही है ना। डीपी पे रोज नई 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 वो होती हैं, लोग कहते हैं अरे आप लोग तो कितने आइडियल कपल्स हो, आप कितने अच्छे लग रहे हो, हस्बैंड वाइफ हो तो ऐसे हो, यू आर वेरी लकी कि आपके हस्बैंड ऐसे हैं। लेकिन अंदर देखोगे तो आपको पता चलेगा कि जब स्थितियां ऐसी है कि दोनों अलग अलग बेडरूम में सो रहे हैं।
दो महीने बाद ही डिवोर्स भी हो जाता है।
ये इसको रेमेडी भी ले लेना सप्तम भाव के Rahu के लिए, जिसका सप्तम भाव में Rahu है, दोनों कपल को, क्योंकि इसमें तो स्पाउस बाय डिफॉल्ट आ जाएगा, सोशल मीडिया पे ज्यादा अपनी फैमिली फोटोग्राफ्स, हस्बैंड वाइफ की फोटोग्राफ्स नहीं लगाए, इंडिविजुअली डाल लो,
नहीं डालनी है मतलब नज-
ये मैंने एक बार रेमेडी बताई थी तो लोगों ने कहा ये कुछ भी बताती हैं।
नहीं डाल।
नहीं नहीं, ये एक बहुत बड़ी रेमेडी है, खास करके जब आपका फैमिली लाइफ डिस्टर्ब्ड हो, क्योंकि Rahu जब सेवेंथ हाउस में आएगा तो आपका पार्टनर न चाहते हुए भी आपके साथ कुछ ना कुछ चीटिंग करेगा।
ओके। अच्छा।
और वो चीटिंग ऐसा ये नहीं है कि उसका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होगा। देखिए उसके लिए तो और ग्रहों का भी कॉम्बिनेशन होता है, मैं
करेक्ट।
हम्म हम्म
इसके आधार पे नहीं बता सकती कि केवल Rahu बैठा है सेवेंथ में तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, नहीं। कई बार क्या होता है, इंसान का ब्रेन ही नहीं है उतना, या उसकी सोच ही नहीं है उतनी।
हम्म।
उसने तो एक नॉर्मली कोई काम कर दिया कि वो बाजार से आ रहा था, उसने एक किलो आम खरीदे और बीच में मम्मी का घर पड़ रहा था और उसने मम्मी के घर पे वो एक किलो आम दे दिए। लेकिन जब वाइफ के पास आया तो उसने कहा छोटी सी बात है, माँ को एक किलो आम दे दिए, क्या बड़ी बात हो गई, ठीक है दे आया। इसमें वाइफ को क्या पाऊं, क्या बताऊं कि भैया मैं ये करके आया हूं। अब जी बात खत्म हो गई। पांच दिन सात दिन बाद किसी बात पे बात निकली, माँ ने ये बात बोलती कि भाई वो उस दिन वो आम लाया था, बहुत अच्छे थे। इसी बात पे हस्बैंड वाइफ के बीच में इतना भयंकर घमासान युद्ध हो गया, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम अपनी माँ, अब तो ऐसे तो तुम पता नहीं अपनी माँ को क्या क्या दे के आते होंगे, पता नहीं तुमने क्या क्या उनको भर दिया होगा।
तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम घर गए
तो ये ना बात कोई बहुत बड़ी नहीं थी, लेकिन एक जरा सी बात का बतंगड़ बन जाना, ये सेवेंथ हाउस का Rahu आपको कराएगा ही कराएगा हस्बैंड वाइफ के बीच में।
देगा।
तो ऐसी कंडीशन में इंसान को कैसा हो जाना चाहिए, कर लो भाई जो करना है,
अच्छा,
तुम्हें जो करना है वो करो, मेरे लिए तुम्हारी जो ड्यूटीज है वो पूरी होनी चाहिए, बात खत्म।
क्या बात बोल रही है? केतु बोली, केतु डिटैचमेंट से ज्यादा डिटैचमेंट वर्ड सुनने में यहां पर सूट नहीं करेगा Rahu के साथ।
डिटैचमेंट मतलब जाने दो, सूट नहीं करेगा।
तो जो उन्होंने कितने सरल तरीके से बताया, कर लो जो करना है, लिबरल अप्रोच, छोड़ दो ना, एक्सेस ओवर सिक्योरिटी क्यों, दे दिए किलो आम तो दे दिए होंगे, छोड़ दो ना यार।
पर ये कहना आसान है, इसको करना मुश्किल है मैम।
तो उसके लिए रेमेडी दे तो रही है।
उसके लिए रेमेडी आप बताओ कि थोड़ा सा सामने वाला काम हो जाए।
एक तो ऐसी कंडीशन में आपको कभी भी अपने बेडरूम के अंदर आपका जो गद्दा होता है ना वो दो नहीं करने चाहिए, सिंगल आपको गद्दा रखना चाहिए।
अच्छा।
सबसे इजी रेमेडी है ये।
अच्छा।
आपके बेडरूम का जो आपका बेड है उसके पायों के नीचे आपको चांदी की एक एक कील गड़वा देनी चाहिए, ठीक है।
अच्छा।
आपको अपने घर के अंदर लोबान की धूरी हर शाम को जरूर देनी चाहिए। अब इनकेस कहीं बाहर है कोई बात है तो इट्स ओके फाइन, नहीं कर पा रहे हो, अगर आप घर में हैं तो शाम के वक्त आप अपने घर के अंदर लोबान की धूरी जरूर दीजिए।
ठीक है,
लोबान से Rahu बहुत हद तक कंट्रोल हो जाता है,
ओके।
ठीक है। और इसके अंदर सबसे अच्छी रेमेडी ये है, शनिवार के दिन आप किसी भी पेड़ के नीचे जाकर थोड़ा सा शहद, उसमें पानी मिला लीजिए, शहद, पानी, काले तिल और बहुत थोड़ी सी शक्कर उसके अंदर डाल दीजिए और उसे आप किसी भी पेड़ के नीचे डालकर आ जाइए। रात को करना है, संध्या के बाद करना है, मतलब सूरज छुप जाना चाहिए तब ये काम आप कर लीजिए।
सूरज छुपने के बाद।
ये बहुत अच्छी एक रेमेडी। अगर ये ना कर पाए किसी रीजन से कि भाई अब सैटरडे को तो हम नहीं जा सकते या कोई बात है, तो आप डेली थोड़ा सा शक्कर मिला के पानी के अंदर आप डेली किसी पौधे के अंदर डालना स्टार्ट कर दीजिए शाम के वक्त। ऐसा अगर आप करेंगे ना तो आपको बहुत रिलीफ मिलने लगेगा सेवेंथ हाउस के Rahu से।
तो किसी भी पौधे में डाला जा सकता है ना, ऐसा स्पेसिफिक नहीं कि तुलसी में डालो या डालो, क्योंकि लोग पूछेंगे।
हाँ, किसी भी पौधे, किस नहीं नहीं तुलसी में तो डलेगा भी नहीं, तुलसी में तो डलेगा भी नहीं, आप किसी भी पौधे में डाल दीजिए, कोई भी पौधा होना चाहिए।
अच्छा ठीक है। तो अबे भाई आते हैं अब आठवें हाउस पे।
Rahu in the eighth house. <clears throat> Eighth house का क्या है जी? एट्थ हाउस का भी वही वाली बात है कि Rahu आ गए। ऐसा जातक ट्रांसफॉर्मेशन बिना सोचे समझे काम करता करता अचानक से बोर होना शुरू हो जाता है। उसको कुछ ट्रांसफॉर्म चाहिए, उसको नई चीजें ज्यादा अट्रैक्ट करती हैं रादर देन उसका घर।
अच्छा, परिवर्तन चाहिए उसे थोड़ी देर बाद।
हाँ, ऐसा जातक ना अपने फैमिली के अंदर भी आप देखोगे तो अगर वो कोई फैमिली बिजनेस कर रहा है, उसमें थोड़ा सा भी कोई ऑब्स्टिकल आया तो he is very quick and always ready to change कि चलो मैं ये प्रोफेशन छोड़ के वो वाला कर लेता हूँ, ट्रांसफॉर्म।
अच्छा। हम्म।
पूरा अपना व्यक्तित्व भी ट्रांसफॉर्म करने के लिए राजी रहता है।
अच्छा।
और इसकी सबसे बड़ी गलती क्या है, ये आपको 99% हर केस में मिलेगी ही मिलेगी, और वो ये है कि ऐसा जातक दिन रात इन्वेस्टमेंट्स और इन स्कीम्स के बारे में बहुत सोचता है, जिससे कि वो अपने पैसों को बिना मेहनत के डबल कर सके।
अच्छा। अच्छा, मतलब बीस के चालीस, चालीस के,
कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर दूं, वहां कर दूं, और जब तक वो ये नेचर छोड़ेगा नहीं तब तक वो सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा।
तो पर ये अगर भाई ये नेचर छोड़ना इतना आसान है?
<clears throat> मैं हूं ना आपके सामने जीता जाता एग्जाम्पल, मेरे अष्टम भाव में ही Rahu है।
अच्छा, आपके उसमें है। <laughs> अच्छा।
रिसर्च के लिए बहुत अच्छा होता है, आप रिसर्च कर सकते हो। केतु भी अष्टम भाव में बहुत अच्छे हैं रिसर्च के लिए, बट Rahu अष्टम में आने से केतु दूसरे में आ गए।
अच्छा। अच्छा।
मेरा एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का बहुत लॉस हुआ, ठीक है, इतना हुआ कि मैं अपनी हर वीडियो में उसको ले ही आता हूँ <laughs> क्योंकि वो मैं भूल ही नहीं पाता।
अच्छा। <laughs>
अब ना मैं बड़ा ऑब्सेस्ड रहता था कि मुझे इन्वेस्टमेंट कहाँ करनी है, ऐसे करनी है, वैसे करनी है। जब मैंने astrology समझनी शुरू करी उससे पहले ही मैंने ना अपनी ग्रैंड मदर के लिए एक, उन्होंने बोला कि मुझे ना वहां पर एक जगह लेनी है, जो भी उनके रीजंस थे कुछ, तो हमने कहा चलो ठीक है ये ले लेते हैं। मेरे पास लिमिटेड पैसे थे, मैं करना कहीं और चाहता था, बट एक इमोशनल प्रोस्पेक्ट में मैंने वहां जगह ली। आप मानोगे नहीं, वो मेरी इतनी ज्यादा अप्रिशिएट करी, इतनी ज्यादा अप्रिशिएट करी कि मेरी सारी स्कीमें इन्वेस्टमेंट की बेकार रह गई जितनी भी मैंने अब तक सोची थी।
अच्छा। अच्छा, तो
यानी कि फिर उसके बाद मैंने astrology मैं तब तक सीख गया था, मैंने अपनी नेचर ही ऐसी बना ली। Don't run behind Ponzi schemes, जितनी भी स्कीम्स होती है ना इन्वेस्टमेंट ये, और ज्यादा दिमाग पे जोर नहीं डालना।
हम्म। अच्छा, तो जो, जो इन्वेस्टमेंट आपने इमोशनल होके करी, जिसमें आपका कोई ऐसा नहीं था कि मुझे इसमें इतना पैसा मिल जाएगा।
<clears throat> अष्टम राम के Rahu एग्जैक्टली, मैं तो एक पर्पस था, तो अब जैसे जरूरी तो नहीं सबका इमोशनल रीजंस होंगे,
हाँ,
बिना लाभ की बात सोचे।
एक राइट वर्ड, आपने लाभ नहीं सोचना, मैंने को कोई फायदा नहीं था, मैं तो चलो ठीक है कर देता हूँ।
सोचे। हम्म। हम्म।
अष्टम भाव के Rahu के साथ एक थोड़ी सी दिक्कत और रहती है, वो अनवांटेड ऑब्स्टिकल्स एकदम से ले आएंगे एक्सीडेंट के रूप में।
अच्छा।
अब वो एक्सीडेंट व्हीकल के साथ भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन अगेन प्लैनेट का एस्पेक्ट।
हम्म।
अगर मंगल का एस्पेक्ट बन गया तो आप आंखें बंद करके बोल दो कि जातक का जीवन में एक बार एक्सीडेंट जरूर होगा।
होगा।
और इसमें सबसे बड़ी दिक्कत रहती है कि जातक अपना नुकसान ना करके दूसरे का ज्यादा कर देता है।
अच्छा।
<clears throat> तो थोड़ी सी ये देखने का विषय रहता है।
क्योंकि Rahu जो है वो कोर्ट कचहरी है, Rahu जो है वो आपका मुकदमा भी है।
अच्छा।
Rahu आपको किसी ना किसी तरीके से बार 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 ऐसी चीजों में घुमाता ही रहेगा कि पुलिस स्टेशन के चक्कर काटने पड़ रहे हैं, आपको मुकदमे हो रहे हैं, बेवजह के मुकदमे हो रहे हैं, मतलब झूठे ही आप फंस गए।
हम्म।
Rahu वो है कि आपने करा कुछ नहीं और आपने सजा काट ली किसी चीज की, वो Rahu है, बिना मतलब के आपका वो हो जाता है।
बिना बात के केस में नाम आ गया।
तो ये सारी चीजें आती हैं। एट्थ हाउस का Rahu एक काम और भी करता है। अब है इंसान को, जैसे इन्होंने कहा कि astrology में लाता, astrology में भी लाता है, लेकिन साथ ही साथ में ऐसा व्यक्ति अपने आप को तांत्रिक बहुत मानने लगता है।
अच्छा।
Correct, she is absolutely right. उनको ये मेरी बात नहीं पता है, उनको ये नहीं पता, उन्होंने सिर्फ अष्टम भाव के Rahu से बात बोली। मैं एक लेवल पे तो इतना ज्यादा इस चीज में घुस गया था, मैं आपको बता नहीं सकता।
अच्छा।
और ना ही मैं कभी ऐसे वाले मतलब इंटरव्यूज या वो नहीं करता जिसमें मैं तांत्रिक विद्या बात करता हूँ।
हम्म।
मैं बहुत डीप घुसा था इसमें, बहुत डीप।
अच्छा।
एट्थ हाउस का Rahu अनअर्न्ड इनकम भी देता है, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी अगेंस्ट भी, बट वो बात मत भूलना जो इनके मुख से निकली, लाभ को उसके ऊपर आंखें गड़ा के नहीं बैठना, छोड़ दो, अपने पे लेगा और देगा।
अच्छा।
ये भी स्पेकुलेशन और अनअर्न्ड मनी के लिए अच्छा है, डिपेंडिंग कि इसका कॉम्बिनेशन क्या, क्योंकि ये लॉस उससे भी तगड़ा देता है।
तो आपका ये तांत्रिक वाला पार्ट तो हम किसी और पॉडकास्ट में कवर करेंगे, लेकिन करेंगे ज़रूर।
नहीं, ये एक्चुअली इंसान को तंत्र क्रियाओं के प्रति बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करता है और ऐसा व्यक्ति जो होता है उसको ऐसा लगता है कि मैं बहुत अच्छा तांत्रिक हो सकता हूँ।
अट्रैक्ट करता है। अच्छा।
अगर उसके कुछ प्लैनेट्स अगर उसको सपोर्ट हेल्प कर रहे होंगे तो सपोर्ट कर रहे होंगे तो डेफिनेटली हो भी सकता है, हो भी सकता है।
अच्छा।
लेकिन अगर एनर्जी लो होगी या आपके गण कमजोर होंगे तो भाई ये चीज आपके ऊपर इतनी गंदी इफेक्ट कर जाएगी कि आप
उल्टी भी पड़ेगी।
बिल्कुल।
जिंदगी भर आपकी स्पाइनल कॉर्ड बर्बाद है, बर्बाद है। और मेरे पास लाइव एग्जांपल्स हैं ऐसे लोग।
बिल्कुल।
अच्छा।
बिल्कुल, शी इज एब्सोल्युटली करेक्ट। मैं मैं इसलिए हंस रहा था इनकी बात से, क्योंकि ये बात कभी इतने समय से हम इकट्ठे हैं, मैंने इनके साथ भी कभी शेयर नहीं करी कि मैं
मैंने तो आज तक
कि आपका इस
इतनी
अभय की कभी कुंडली नहीं पूछी, आज पता लग रहा है कि आठवें घर पे Rahu है।
तो इसकी इस कि आठ Rahu है,
मैंने मैं मैंने कभी इनके साथ कभी हमारी नॉर्मल बात है, क्योंकि मैं ये एक ऐसा वाक्य है जो मेरे बड़े अर्ली टाइम का है, तो मैंने कभी ये बात इनके साथ शेयर नहीं करी। और मैंने कभी, इसलिए मैं हंस रहा हूँ कि अरे इन्होंने मतलब कर लिया।
पता कैसे
यही रीजन है कि अगर ये बंदा कुछ गलत या गलत उसमें चल जाए, अपनी हेल्थ को तो नुकसान होगा ही होगा, फैमिली लाइफ में भी होगा, दूसरे का भी क्या अनिष्ट करोगे पता नहीं, और फतूर कुछ ओवर हो जाएगा उतना ज्यादा कि आप संभाल नहीं पाओगे, एक्सेस।
देगा ही देगा। अच्छा। ओके। तो इसके लिए मैम क्या उपाय करना चाहिए?
जैसे मैंने आपको और चीजों के लिए बताया कि ऐसे व्यक्ति को अग्रेसिव देवी देवताओं की पूजा करनी चाहिए। आठवें घर के अंदर अगर आपका Rahu है तो आपको बहुत शांति से पूजा पाठ करना चाहिए और सात्विक पूजा करनी चाहिए।
अच्छा।
आपको तंत्र मंत्र शमशान सिद्धियां इन चीजों में तो जाना ही नहीं चाहिए और ऐसे लोगों से एक डिस्टेंस बना लेना चाहिए।
अच्छा, तो जैसे इनको फिर किस टाइप के देवी देवता की पूजा करनी चाहिए?
शिव जी सबसे शांत, शिव जी के बहुत सारे रूप है, लेकिन सबसे शांत रूप जो है उनका लिंगम पूजन, वही करिए आप, सबसे शांत रूप।
शिव जी। हम्म। अच्छा, ठीक है,
जाइए, जल अर्पित करिए, ओम नमः शिवाय का जाप करिए, आपका माइंड एकदम बैलेंस्ड रहेगा, आपके अंदर एक शांति आपको फील होती चली जाएगी।
ठीक।
अगर आप जनेऊ धारण ब्राह्मण हैं तो आपको गायत्री माँ का पाठ करना चाहिए, आपको नित्य कर्म करना चाहिए, गणेश जी का पूजन करना चाहिए, लेकिन गणेश जी में भी तांत्रिक गणेश का पूजन मत करिए।
अच्छा, ये तांत्रिक गणेश भी कुछ होते हैं?
बिल्कुल होते हैं जी।
हम्म
इसका, इसके लिए भी एक अलग पॉडकास्ट करना पड़ेगा मुझे।
अपन ने बनाया था, आप याद करो, मैंने आपको बताया था कि कौन सी सूंड कहाँ होती है, तो मैंने आपको बताया था ये
सूंड कहाँ होती है, सीधी, लेफ्ट और राइट? नहीं, उसमें आपने बताया था कि उनको कहाँ रखना चाहिए लेफ्ट राइट वाले को। तांत्रिक गणेश के ऊपर हम लोगों ने,
उनकी सूंड से ही पता लगता है कि वो तांत्रिक है कि सात्विक।
अच्छा, अब ये क्वेश्चन आएगा कि कौन सी वाली सूंड कहाँ होनी चाहिए, वो तांत्रिक, वो बता दो अब।
हाँ, केतु मैं बताऊंगी क्योंकि केतु के आधिपत्य देवता हैं गणेश, तो इस बात को हम केतु के एपिसोड में जरूर कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि जिसकी बात जहां होनी चाहिए वहीं ज्यादा।
अच्छा चलो फिर भाई के, के कवर करेंगे। वही वही होनी चाहिए।
देखिए बातें तो बहुत है, अगर हम Rahu के ऊपर ही बात करने बैठेंगे तो सारा सब कुछ हम बहुत कुछ बात कर सकते हैं, लेकिन मजा तब आता है जब आप किसी पर्टिकुलर चीज के बारे में बात करो और वहीं उनके देवता की बात हो जाए, तो बहुत आपकी लाइफ के अंदर ना उस चीज को समझना, उतार पाना बहुत इजी हो जाता है।
बिल्कुल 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 इजी हो जाता है।
तो आठवें घर का अगर आपका Rahu है तो आपको तांत्रिक गणेश जी का पूजन नहीं करना है, तांत्रिक मंत्रों का उच्चारण नहीं करना है।
अच्छा, अब ये भी पता लगाना मुश्किल है कि कौन से मंत्र तांत्रिक हैं और कौन से नहीं हैं।
बहुत आसान है, ये कैसे मुश्किल है, ये तो बहुत इजी है पता लगा लेना।
हम्म, तो अवेलेबल है
अच्छा,
तांत्रिक मंत्र तांत्रिक होते हैं, सात्विक सात्विक होते हैं, पता होता है वो तो सारी।
वो तो जो मंत्र साधना करेंगे तो बड़ी बेसिक सी चीज है।
ठीक है, ठीक।
आप मंत्र साधना बिना गुरु के तो वैसे ही आपको दीक्षा नहीं मिल सकती ना, तो वो
नहीं, जैसे अगर मुझे नहीं पता है, जैसे मैं मेरे घर आठवें घर में Rahu है फॉर एग्जांपल मान लीजिए, पर मैं तंत्र साधना नहीं करता हूँ, लेकिन मुझे किसी ने बता दिया।
आप जैसे सपोज करिए कि आप अगर गूगल पे ही सर्च, हम तो गूगल को ही आजकल सबसे बड़ा बाबा मानते हैं, तो अगर आप गूगल बाबा पे ही डालेंगे कि मुझे सूर्य के जाप करने हैं, तो वहां पर सूर्य के आपको बहुत तरह के जाप आएंगे, उसके अंदर सूर्य का तांत्रिक मंत्र भी आएगा, वो मत करिए।
हम्म। अच्छा, अच्छा ठीक है भाई, तो गूगल बाबा से पूछ लेना तंत्रिक तांत्रिक मंत्र तो नहीं कर रहे हो अगर आपके आठवें घर में Rahu है तो।
आठवें घर का Rahu है तो आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों की मदद करनी चाहिए, दान पुण्य बहुत करना चाहिए, अपने पुण्य के कर्मों को बढ़ा देना चाहिए।
अच्छा, ओके, ठीक है,
आपको अपने हाथ से लोगों को भोजन ज्यादा कराना चाहिए, लेकिन पेय पदार्थ कम देने चाहिए।
अच्छा,
पीने की चीज कम बांटिए, खाने की चीज ज्यादा बांटिए, सॉलिड, लिक्विड नहीं चाहिए।
समझ गया, ज़्यादा
लिक्विड करेंगे तो फिर आपका माइंड उतना ही लिक्विडिटी में जाता रहेगा।
ठोस चीजें चाहिए।
इन्वेस्टमेंट, फिर वही चीजें, फिर वही पैसा, फिर वही जब जब लिक्विड हो जाएगा तो
फिर से लिक्विडिटी।
जब हम कोई भी रेमेडी देते हैं ना, अब है तो मैंने बहुत सारे लोगों के कमेंट्स देखे हैं। देखिए मैं तो ये देख रही हूँ आज की दुनिया में सच में Rahu ही सबके सिर पे हावी है, क्योंकि उनके ऐसे उल्टे सीधे क्वेश्चन आंसर्स आते हैं। आप कोई अच्छा क्वेश्चन करिए जिसका जवाब देने का मन करे एज ए गुरु हमारा।
हम्म।
तो एक मेरे पास, मेरे को आज भी याद है किसी ने मुझे लिखा था, ये रेमेडीज कहाँ लिखी हैं,
हाँ, ये तो बहुत लिख, बहुत क्वेश्चन आते हैं तो।
ये रेमेडीज कहाँ लिखी हैं जो आप देते हो। पहली बात तो ये मेरी रेमेडीज मैं कभी देती नहीं हूँ, मैं हमेशा बोलती हूँ मेरे सर पे मेरे ठाकुर जी जब खड़े होते हैं तभी मैं रेमेडीज बताना चालू करती हूँ, वरना मैं रेमेडीज बताती नहीं।
हम्म।
एक चीज। दूसरी चीज, आप अगर उन रेमेडीज को कहीं ना कहीं कनेक्ट करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि या तो आप ज्योतिष सीखो, तो अगर किसी एस्ट्रोलॉजर के सामने आप वो रेमेडी लेके जाओगे ना तो वो आपको तुरंत बता देगा कि ये रेमेडी किस चीज के लिए क्यों बोली है, क्योंकि वो समझ जाएगा।
हम्म। चीज के लिए है, क्यों बोली गई है।
जैसे वो अभी तुरंत समझ गए कि इन्होंने कैसे बोला, फ्लो कोई भी चीज।
हम्म। हम्म।
तो रेमेडीज बनती ही ऐसी हैं जो आपकी उस चीज को रोक ले।
रोक ले, आपको सॉलिड रखे ना कि लिक्विड उसमें बहने दे।
एब्सोल्युटली
एग्जैक्टली। आठवें घर का Rahu अगर है व्यक्ति का, तो ऐसे लोगों को ब्लैक कलर बिल्कुल नहीं पहनना चाहिए, खास करके आप एक दूसरे के सामने, मतलब कपल्स तो एक दूसरे के सामने कतई ना पहने, वरना मल्टीपल रिलेशंस बनेंगे और हर रिलेशन में एक टाइम के बाद में आपको धोखा मिलेगा ही मिलेगा, वो टूटेगा ही टूटेगा।
ब्लैक पेन। अच्छा, ठीक है।
ऐसा इंसान प्यार के लिए तरस जाएगा।
सडन ऑब्स्टिकल है ना, सडन ऑब्स्टिकल है,
हम्म। एकदम से कुछ ना कुछ अफेयर चल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं।
सीक्रेटिव हाउस ही ऐसा है, सीक्रेटिव। और वहां पर आपने पाताल के राजा को ही बिठा दिया, भाई प्रिंस है ना Rahu, और कहाँ के प्रिंस है? पाताल के, बिठा भी आपने अष्टम भाव में दिया, तो फिर तो वो ऐसी चीजें देंगे देंगे, इसलिए उससे बच के रहो।
ठीक है,
वही केतु वाली फिलोसफी अपनाओ, ज्यादा करीब नहीं जाना।
ऐसे लोगों को लिखना बहुत चाहिए, ऐसे लोगों को लिखना बहुत चाहिए, ऐसे लोगों को ना नई नई चीजों की खोज बहुत करनी चाहिए, वो बड़ा हेल्पफुल होता है।
जाने दो। अच्छा। अच्छा, तो मतलब साइंटिस्ट वगैरह बन सकते हैं ऐसे लोग।
रेमेडी है ये, ये रेमेडी है, रिसर्च, रिसर्च करना रेमेडी है।
अच्छा। अच्छा, मतलब आप किसी और चीज़ों के ऊपर रिसर्च करो।
और या जो भी अपना सब्जेक्ट बहुत वास्ट है हमारा, तो मतलब कोई भी बंदा कुछ भी रिसर्च करता रहे, ये रेमेडी है,
हाँ। अच्छा, जैसे अपने आप में एक रेमेडी है।
अगर आपको एक आपके पैर में दर्द हो रहा है ना, तो आप उस चीज की रिसर्चिंग करना चालू कर दीजिए
ये रेमेडी है।
अच्छा।
कि पैर में दर्द क्यों हो रहा है, इसका कारण क्या होता है, इसकी वो क्या है, इसकी दवाई कैसे ले सकते हैं, दवाइयों में क्या है, देसी दवाई क्या काम करेगी, विदेशी दवाई क्या काम करेगी। आप रिसर्च करना, आपका दर्द अपने आप खत्म।
अच्छा, क्योंकि वो एट्थ हाउस का Rahu शांत हो जाएगा इन सब चीज़ों से।
घुसना चालू कर दीजिए बिल के अंदर,
एब्सोल्युटली।
अच्छा, इन डेप्थ चीज़ों को जानने की कोशिश करो।
बिल्कुल।
तो अब आते हैं सर हम नाइन्थ हाउस पे।
नाइन्थ हाउस Rahu. <clears throat> तो क्योंकि हम Rahu की बात कर रहे हैं और आप हर हाउस में पूछते हो जी कि कैसे इसको ठीक किया जाए, इसकी डीटी कौन है, इनका क्या है। तो मैं आपको ना राशि वाइज भी बता देता हूँ कि आपके Rahu कौन सी राशि में प्लेस्ड हो, किस राशि के हिसाब से आपको किस ज्योतिर्लिंग को पूजना चाहिए।
हम्म। अच्छा। पूजना चाहिए।
पूज तो आप किसी भी ज्योतिर्लिंग जा सकते हैं, बट पर्टिकुलरली उसका रिजल्ट आपको देखने को हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
अच्छा।
अगर एरीज में आपके Rahu हैं तो
अच्छा।
मेष,
रामेश्वरम, रामेश्वरम जाए, बहुत अच्छा है आपके लिए।
ओके।
अगर टॉरस में Rahu है तो, टॉरस में है तो सोमनाथ,
अच्छा।
वृष राशि,
एक्सेलेंट, ये आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे। वहां जाके अगर आपने कोई नाग प्रतिष्ठा पूजा, काल सर्पदोष की पूजा या कोई भी पूजा करानी है तो वहां जाके कराएं। तो पूजा कभी खराब नहीं होती, पूजा बेकार है ये वर्ड सुनने में मुझे पता नहीं, मैं जितना मर्जी मॉडर्न बन जाऊं, मैं भी बड़ी मॉडर्न तरीके से चीजों को समझाने की कोशिश करता हूं, बट ऐसा कोई बोल देना कि खराब है, आप एक गलत और sorry to use this word, एक सस्ते एस्ट्रोलॉजर के पास गए हो।
अच्छा।
मैं फाइनेंसेस में पैसों में सस्ता नहीं बोल रहा हूं, डुप्लीकेट, मानसिक रूप से सस्ता, जिसको है कि चल मेरे पाँच सौ आए, मेरे ग्यारह सौ आए, अगले को बताओ इसमें से भी कमा ले।
मानसिक रूप से। हम्म।
आप राइट टाइप के क्योर में जाओ, राइट टाइप की पूजा कराओ, मैं हंड्रेड परसेंट लिख के देता हूं कि आपको उसके रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आपका बजट नहीं अलाउ करता तो जो हम ये फ्री रेमेडीज देते हैं आप इसको करना स्टार्ट करो, फर्क पड़ेगा, जरूर पड़ेगा।
बिल्कुल। थोड़ा समय लगेगा लेकिन फर्क पड़ेगा।
सो, अगर Rahu जेमिनाई में हो
हम्म।
मिथुन।
तो आपने किसी भी टाइप की पूजा करानी हो Rahu के रिलेटेड, तो आप नागेश्वर वहां पर जाए, वो ज्योतिर्लिंग जाए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको, हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
अच्छा।
दोबारा से बोल रहा हूं, जहां कहीं भी सकते हो, बट ये स्पेसिफिकली डीटी होती है।
हम्म।
डीटी का मतलब होता है आपके खुद के टीचर, खुद के टीचर से आप कितने भी डाउट्स पूछ सकते हो ना, और वो आपको समझाते भी अच्छा है, तो वहां आपको रिजल्ट मिलता है।
हम्म। ठीक है।
और खास करके आप ऐसे गणेश जी का पूजन करिए जिनके पेट पर सर्प बंधा होता है,
अच्छा। अब ये वाले गणेश जी ढूंढना भी थोड़ा डिफिकल्ट है या ये इजीली मिल जाते हैं?
मिल जाता है, बहुत इजीली मिल जाता है।
अच्छा।
<clears throat> नहीं तो आप अपने घर में एक तस्वीर लाके लगा सकते हो, आप उनके सामने नित्य पूजन कर सकते हो।
ओके। ठीक है। तो उसके बाद
कर्क, <clears throat> कर्क अगर कैंसर राशि में है तो ओमकारेश्वर यहां पर जाए, ये भी बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा।
अच्छा।
लियो में है तो सिंह, <clears throat> इसमें है तो वैद्यनाथ, वैद्यनाथ, वैद्यनाथ ही ना चाचा जी,
बैद्यनाथ।
बैद्यनाथ,
वैद्यनाथ, वहां पर भी आपको लियो के अंदर अगर है तो आप वहां जाए तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
ठीक है।
अगर मिथुन में, मिथुन हो गया, वगो, वगो में है तो मल्लिकार्जुन,
तुला,
अच्छा।
ये वाला ज्योतिर्लिंग कम लोगों ने सुना है, लेकिन अगर आपका वर्गों में यानी कि कन्या राशि में Rahu, तो आप वहां जाके इसकी रेमेडी कीजिए, भले थोड़ी सी कीजिए, नहीं कुछ आ रहा है तो आप माथा ही टेकाइए, परमात्मा का आशीर्वाद ले
हम्म। हम्म।
और बहुत सुंदर जगह है,
आइए।
अच्छा।
बहुत सुंदर, मतलब एक अजीब सी शांति है वहां पे। मैंने तो बारह के बारह ज्योतिर्लिंग करे हैं, कृपा है ठाकुर जी की, लेकिन मल्लिकार्जुन मेरा सबसे ज्यादा जिसे कहते हैं ना अटैचमेंट वाली जगह है, जहां मुझे लगता है कि मुझे बार बार जाना चाहिए।
अच्छा, ठीक है।
मेरा वेदांता रह गया, बाकी सब हो गए।
हाँ। अच्छा,
सो अगर आपने <clears throat> लियो में नहीं,
अ, अभी हम वर्गों पे थे।
वर्गो,
लिब्रा, अगर हमारा लिब्रा में Rahu है, देखो Rahu कैसे करते हैं ना, भ्रमित में पीछे चला जाता हूं क्योंकि उनकी चाल उल्टी है, देख रहे हो, जबान में भी ऐसे ही होता है।
हम्म। बिल्कुल। <laughs>
सो लिब्रा, अगर लिब्रा में है तो, तुला में है तो महाकालेश्वर, ये वाले ज्योतिर्लिंग को करें, डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा।
अच्छा।
और साथ में ठाकुर जी की वो वाली फोटो आपको हमेशा अपने घर में या अपने घर के द्वार पर या आपको अपने घर के किसी ऐसे गुप्त स्थान पर रखनी चाहिए जो वो कालिया नाग के ऊपर खड़े होकर नृत्य कर रहे हैं।
नृत्य कर रहे हैं। अच्छा।
और इसमें ना आप कपल दोनों जाएं, हस्बैंड वाइफ, तो ज्यादा बेहतर रिजल्ट आए, ठीक है।
अच्छा।
स्कॉर्पियो, अगर स्कॉर्पियो में Rahu है तो ग्रीष्णेश्वर, यहां पर जाएं, बहुत अच्छा और बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा।
अच्छा।
ये वो भी कर सकते हैं जिनका अष्टम भाव में Rahu है, और स्कॉर्पियो में है तो स्पेसिफिकली कर लीजिए।
अच्छा। ठीक है।
अगर सैजिटेरियस में है तो काशी विश्वनाथ, काशी विश्वनाथ जाइए।
धनु,
हम्म।
केप्रिकॉन में है तो <clears throat> दस नंबर में केप्रिकॉन, हाँ उसकी बात नहीं कर रहा, राशि अगर उसमें है तो भीमा शंकर।
अच्छा, भीमा शंकर।
आपको इतनी नाम और प्रतिष्ठा मिलेगी ना, इतना नाम मिलेगा संभाल नहीं पाएंगे, इतना प्यार हो जाएगा कि आप हर महीने जाने तक की बात करेंगे।
अच्छा।
मैंने ऐसे किसी को काशी विश्वनाथ, उनकी कुछ कुंडली में कॉम्बिनेशन देख के बोला था, मैंने हर मंथ जाने के लिए नहीं बोला, बट मुझे पता लगा, मेरे बड़े क्लोज हैं वो, कि अब वो हर महीने जाते खुद से।
अच्छा।
मैं नहीं कह रहा कि कोई संकल्प लीजिए, जाइए, परमात्मा आपको बुला रहे हैं तो जाइए, दर्शन करके आइए। अगर एक्वेरियस में है तो केदारनाथ, केदारनाथ की यात्रा एक बार तो जीवन में जरूर करें, और जब करेंगे अपनी लाइफ में परिवर्तन देख लीजिए।
अच्छा।
और Rahu अगर पाइसेस में है तो त्र्यंबकेश्वर, यहां के दर्शन करके आए, कुछ समय वहां बिताएं।
हम्म। अच्छा, वहाँ थोड़े टाइम रुके।
बिल्कुल, क्यों? क्योंकि जब मैं Rahu पाइसेस में होते हैं, और अगर बारहवें भाव के भी अभी मैं बात करूंगा तो उसमें पकड़ में आएगा मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं।
अच्छा।
कुछ समय वहां बिताएं, जल्दबाजी नहीं करनी।
ये जितने भी मैंने आपको बताया ज्योतिर्लिंग, <clears throat> इनके अंदर अपनी राशि के हिसाब से देखिए और इनमें विजिट्स कीजिए, रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा, डेफिनेट है।
और अगर आपकी राशि में नहीं भी है तो भी वैसे ज्योतिर्लिंगों के तो दर्शन हर एक को इंसान को एक बार लाइफ में करने चाहिए।
अपने जीवन में करना ही चाहिए, करने चाहिए।
करने चाहिए।
ये डीटी स्पेसिफिक बताइए कि उसमें है तो वहां जाके आप एक बार पूजा कराएं, अगर आपने पहले कराई भी है तो आप रुद्र अभिषेक वहां जाके करा लीजिए, देखिए फर्क।
ठीक है जी, ठीक है। तो नाइन्थ हाउस,
सो नाइन्थ हाउस, नाइन्थ हाउस में Rahu क्या करता है जी, मे बी ऐसा जातक अपने कस्टम्स के साथ, अपनी फैमिली हिस्ट्री के साथ बहुत ज्यादा शायद नहीं जुड़ता, कभी-कभी अपोज भी हो जाता है, बट स्पिरिचुअली ये बंदा बुरा नहीं होता है, स्पिरिचुअली अवेकन्ड होता है, ठीक है।
अच्छा ओके, अच्छा।
और ये जातक भी अपने कुछ रूल्स एंड प्रिंसिपल्स बना लेता है और उनके साथ ही ओवर ऑब्सेस्ड हो जाता है।
अच्छा,
अब ये उनसे बाहर नहीं जाएगा, ये उन रूल्स को पूरी, जिसे कहते हैं ना, निष्ठा से करेगा। रिसर्च में, पढ़ाई में, फर्दर पढ़ाई में इसका बहुत ध्यान लगता है। कभी-कभी ऐसे जातकों को मुझे बोलना पड़ता है, बस भाई थोड़ा काम भी कर लो, पढ़ते चले जाओगे, उम्र बढ़ रही, कमाओगे कब?
मुझे लगता है Rahu के साथ ना ऑब्सेशन जो है किसी भी चीज़ का, आई थिंक किसी भी, जितनी भी हमने अभी तक नाइन्थ हाउस में पहुंच गए, लेकिन ऑब्सेशन Rahu के साथ हमेशा रहा है कि ये आपको ऑब्सेस कर देता है किसी चीज़ को लेकर।
मतलब ही वही है, फतूर, एक्सेस, आपका पर्पस, आपका जन्म ही इसलिए हुआ भाई, जो चीज आपको नहीं मिली थी पिछले में, अभी जब केतु बात करेंगे तो जो आपने मिसयूज करी वो वहां केतु है, जो नहीं मिली वहां Rahu है, तो आपका सारा ध्यान वहीं, पढ़ाई, रिसर्च, ये वो, नवंबर, रूल्स भी अपने बना लिए, प्रिंसिपल, और लगता फिर वही सही है क्योंकि मेरे बनाए हुए हैं।
फितूर। हम्म जी ठीक है। तो और मैम इसके लिए हमें क्या करना चाहिए नाइन्थ हाउस के Rahu के लिए?
नाइन्थ हाउस जो होता है वो भाग्य का होता है, है ना।
हम्म
नाइन्थ हाउस जो होता है वो कहीं ना कहीं आपके ईश का होता है। तो ऐसे व्यक्ति को अपने आराध्य जरूर चुन के रखने चाहिए।
अच्छा।
मतलब क्योंकि Rahu है नाइन्थ में, तो वो क्या करता है, आपको बहुत जल्दी ना बहका देता है।
हम्म
आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, और अब मेरी इस बात से अभी एग्री करने वाले हैं, आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा वो घर के मंदिर में भगवान को नीचे बैठाते हैं और मृत व्यक्तियों, जो गुरु उनके एक टाइम में गुरु थे, उनको वो ऊपर बैठाएंगे और भगवान को नीचे बैठा देंगे।
हम्म देखा है मैंने,
नाइन्थ हाउस का Rahu.
आजकल बहुत हो रही है ये चीज जो ये बोल रही है, ये बहुत ज्यादा हो रही है।
मैंने देखा है।
एक स्पेसिफिक चीज को आप ऐसा कर रहे हो, एक जीवित गुरु को आप ऊपर बैठा रहे हो, अपने परमात्मा को स्थान नीचे दे दिया।
तो ये चीज नाइन्थ हाउस के Rahu को काटने का सबसे सरल उपाय है कि आप अपने आराध्य एक टक करके आप अपने आराध्य चुन के रखिए।
अच्छा।
तो ऐसा इसमें क्या होता है कि जैसे सपोज करिए उन्होंने देखा कि तरुण जी ने जो है सोमवार के व्रत रखे और तरुण जी तो रातों रात कहीं पहुंच गए, तो ऐसा व्यक्ति क्या करेगा, सोमवार के व्रत रखना चालू कर देगा।
अच्छा
अब उसको उसका कोई रिजल्ट नहीं मिला, हटाओ तरुण बेकार है, तरुण कोई काम नहीं करता, तरुण की रेमेडीज सब खराब है, फालतू की बातें करता है तरुण।
अच्छा,
चलो जी ABHAY JI आप क्या करते हो, मैं तो जी शुक्रवार को जाता हूँ देवी माँ के मंदिर में और वहां पर कन्याओं को भोजन करा के आता हूँ।
वो करना स्टार्ट कर दिया।
वो करना सर।
त्रिशला जी आप क्या करती हो? मैं कृष्ण जी को मानती हूँ तो चलो जी अब अपन भी कृष्ण भक्त बन गए, अपन भी वृंदावन चले। ये जो रील्स का ट्रेंड, ये जो ये सारी चीजें बड़ी है ना, आप इसको जरा गौर करके देखेंगे, आप इस पे थोड़ा सा फोकस करके देखेंगे तो ये चीज कब से बड़ी है? जब से आपके धनु के शनि निकल कर गए हैं।
अच्छा, तो ये हम लोग Rahu से शनि पे पहुंच गए हैं।
Rahu ही वहां पर इफेक्ट कर रहे थे, ठीक है।
अच्छा
मतलब अभी मुझे गोचर पूरा याद नहीं है, मेरे को फिर खोलना पड़ेगा, आप टाइम दो पंचांग। उस समय जब ये धनु के शनि निकल के गए हैं तो उस समय इनकी संबंध बन रहा था Rahu के साथ, कुछ था कॉम्बिनेशन में, तभी ये चीज उसी वक्त से स्टार्ट हो गई है कि लोगों ने बहुत ज्यादा धार्मिक स्थलों पे जाकर रील्स बनाना, बहुत धार्मिक स्थलों पे जाकर चीजों को स्टार्ट कर दिया था करना, और वो बढ़ते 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 अभी ये बहुत चलेगा, एक अच्छे खासे समय तक चलेगा।
अच्छा, हाँ, ये ये भी एक तरीके से ऑब्सेशन बन गया है। मैं अभी तो सरकार ने आई थिंक केदारनाथ पे तो रोक ही लगा दी है कि आप वहाँ सेल फोन्स वगैरह लेके नहीं जा सकते।
ये यही मैं आपको बता रही हूँ। तो वो जब आपके नाइन्थ हाउस के अंदर जब आपका Rahu होगा तो भी आपके साथ ऐसा ही होगा कि आप दिखावे की भक्ति में ज्यादा लग जाएंगे।
अच्छा,
लेकिन करना क्या है आपको? उल्टा करना है।
उल्टा,
क्या करना है आपको? बहुत ज्यादा अंधविश्वासी होके अपने आराध्य का हाथ पकड़ के चल देना है।
जो आप करोगे वो सही होगा, जो आप नहीं,
अच्छा करो तो आप, बुरा करो तो आप, सही करो तो आपके साथ हूं, बुरा करोगे तो आपके साथ हूं, आप ही आप हो, मैं तो कहीं हुई नहीं। जो भगवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा था, मैं ही मैं हूं, बस मान लो कि वही वो है और कुछ है ही नहीं।
ठीक है। तो इसकी बस ये रेमेडी है कि आप अपने
सबसे बड़ी रेमेडी है
आराध्य को
आराध्य को नहीं छोड़ना है, उनके साथ चिपक के रहना जो
भाग्य तभी बनेगा जब आप भक्ति को अपना लोगे, वरना नाइन्थ हाउस का Rahu आपका भाग्य कभी बनने नहीं देगा।
अच्छा,
बनाएगा फिर बिगाड़ेगा, फिर बनाएगा फिर बिगाड़ेगा, फिर बनाएगा फिर बिगाड़ेगा,
फ्लक्चुएशन।
मतलब ऊपर नीचे चलता रहेगा आपका।
स्टेबल चलना। अच्छा एक चीज और सबसे बड़ी गड़बड़ कर देता है ये यहाँ पे, आपका तो भाग्य ऐसा होता ही होता है, पीढ़ी दर पीढ़ी भी यही चीज ट्रांसफॉर्म होती रहती है।
क्या? अच्छा।
हाँ, पिता का ऐसा रहा, फिर बच्चों का भी ऐसा ही हो गया, बच्चों के बच्चों का भी ऐसा ही हो गया।
अच्छा,
तो टिक जाइए। ये जो अभी जो हमारे पिछले उसमें हम बात कर रहे थे कि लोगों ने बोला है ऐसा कि भाई ये सब चीजें जो है वो मिथ्या है, काल्पनिक है।
हम्म।
काल्पनिक नहीं है साहब, ये जो आराध्य देवी, कुल देवी, जो एक हमारी नगर देवी होती थी, है ना, ग्राम देवी होती थी, ये क्यों बनाई गई थी?
हम्म,
ये इन्हीं चीजों से फाइट करने के लिए व्यक्ति को दी गई थी और बहुत सोच विचार के साथ सर्च करके बनाया गया एक एक नियम है।
बिल्कुल।
स्त्रियां बिना कपड़ों के स्नान ना करें, ये नाइन्थ हाउस के Rahu की रेमेडी है।
अच्छा, मतलब कपड़े पहन के स्नान करें।
आपके तन पे कोई भी एक कपड़ा होना चाहिए जब आप स्नान करें।
अच्छा ठीक है, तो अब आएंगे हम सर टेंथ हाउस पे।
टेंथ हाउस, <clears throat> टेंथ हाउस का राहु क्या कहता है जी? नेम, फेम, ऊपर पहुंचाना, हाइट्स पे पहुंचाना, ये सारा दसवें भाव के राहु का काम है।
अच्छा, काम है।
लेकिन इसके साथ क्या चीज आती है? राहु आए और अपने साथ कुछ और ना लेके आए, ऐसा पॉसिबल नहीं।
<laughs> हाँ।
ऐसा जातक नाम के पीछे भागता भी बहुत ज्यादा है।
अच्छा,
अहंकार,
उसके अंदर ऐसा प्राउड होता है कि उसको लगता है कि मैं ही मैं हूं। और कृष्ण क्या कहते हैं?
मैं ही मैं हूं।
तू कुछ नहीं है, तू कुछ नहीं है।
तू कुछ है ही नहीं।
और ये एक्चुअल बात है, एक बहुत अच्छे <clears throat> आईएएस के टीचर है दिल्ली में, वो भी ये बात मानते हैं। उस दिन उनकी मैं एक बात सुन रहा था तो उसमें वो बोले कि जी जब भी कोई आईएएस बनता है तो उसे अहंकार नहीं करना चाहिए।
हम्म।
तुम, तुम हो कौन, तुम तो अपनी मर्जी से एक पत्ता नहीं हिला सकते। लेकिन दसवें भाव का राहु ऐसी फीलिंग नहीं देता, उसे लगता है जहां मैं खड़ा हो गया लाइन वहीं से शुरू होती है।
हाँ, सब अमिताभ बच्चन।
तो ये चीज थोड़ी सी उसके अंदर ज्यादा हो जाती है। इसके लिए उसके मन में ऐसी भी इच्छा रहती है कि भीड़ के अंदर अगर मैं खड़ा हूं तो मेरी पहचान अलग से हो जाए।
अच्छा,
हम्म।
नहीं होती है तो वो कुछ ऐसी चीजें करता है जिससे उसकी पहचान हो, अटेंशन सीक करने के लिए, अपने आप को डिफरेंट बेटर दिखाने के लिए।
ओके,
तो जितना ज्यादा वो इस चीज के लिए करेगा तो फिक्टिशियस यानी कि झूठा नाम बनेगा। लोग उसके सामने तो बड़ी तारीफ करेंगे, पीछे से हंसेंगे।
अच्छा,
रियल नेम बनाना है, रियल प्रोस्पेक्ट करना है, तो आप अगेन उसके पीछे भागोगे नहीं।
भागो मत।
अपनी एक्सेलेंस, अपने आप अपना अपने आप अपने आप को एजुकेट करो, अपने आप को बड़ा बनाओ अंदर ही अंदर, आपका नाम अपने आप बढ़ेगा।
अच्छा,
एक खास चीज आपको बता दूं, वैसे तो ये सबके लिए, लेकिन जिसके भी दसवें भाव में राहु है वो अपने घर की छत पे पक्षियों को पनीर या दाना ना खिलाए, ना खिलाए।
ना खिलाएं। अच्छा,
आप अपने घर की प्रेमिसेस जहां आपकी दीवारें एंड होती है वहां पर कसोरा रख देना, छत पे नहीं।
अच्छा,
छत पे आप कौवे को, पिजन्स को नहीं खिलाए।
सर है ना आपका,
घर के अंदर। हाँ,
दसवें भाव के राहु के लिए खासकर इन जनरल में भी सबके लिए प्रेमिसेस के बाहर खिलाओ।
अच्छा,
आजकल तो पार्क्स में जगह बनी हुई है, वहां खिलाओ, चले जाओ, थोड़ी वॉक भी हो जाएगी इसी बहाने।
हेल्थ भी ठीक हो जाएगी थोड़ी। तो हम इसके लिए कुछ उपाय टेंथ हाउस के राहु के लिए, एक तो बता ही दिया उन्होंने।
नाखून नहीं कर कभी कुरेदना चाहिए,
अच्छा, दांत से नहीं काटने चाहिए, ठीक है,
ठीक है। आपको हमेशा दूसरे लोगों को सम्मानित करना चाहिए, कभी क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए।
ओके। तो मतलब ये भी उसका ही ऑपोजिट हो गया, आप अपने नाम के पीछे मत भागो, दूसरों को सम्मान दो तो अपने आप सम्मान मिलेगा।
कई घरों में आप देखेंगे बच्चों को ना बड़ा वो करा जाता है, अरे मेरा बच्चा तो बहुत सुंदर है, मेरे बच्चे की तो हाइट बहुत अच्छी है। अगर उसका दसवें घर का राहु हुआ और आपने उसको इस तरीके से करना चालू करा, भाई उसके दिमाग जहां चढ़ जाएंगे ना, वो आपको भी अपने आगे कुछ नहीं मानेगा,
हम्म, बहुत ईगो बहुत ऊपर चला जाएगा।
बहुत ऊपर चला जाएगा।
ठीक है,
कभी दो भाइयों का कंपेयर मत करिए अगर ऐसी कंडीशन है तो।
अच्छा, तो बस इसका क्या यही उपाय है कि
धरती से जोड़कर रखना पड़ता है ऐसे व्यक्ति को।
अच्छा।
इसका एक बहुत पुराना, बहुत प्राचीन एक उपाय है जो बहुत सारे लोगों ने किया भी होगा Rahu के लिए, लेकिन टेंथ हाउस के Rahu के लिए जरूर करना चाहिए। आपको शनिवार के दिन एक नारियल का गोला ले लेना है, ठीक है।
ओके।
उसके अंदर आपको घी में भून कर थोड़ा सा आटा, थोड़ा सा शक्कर या भूरा मिला के और सफेद तिल मिला के आपको उस गोले के अंदर भर के उस गोले को अच्छे से बांध दीजिए रोली से, मोली से सॉरी, और मोली से बांधकर आपको किसी कच्ची जगह पर जाकर उसको दबाना चाहिए।
ओके।
ऐसी जगह पर जहाँ छोटे छोटे कीट कीटाणु चिड़िया या सॉरी कीट कीटाणु या चींटियां उसको खा लें, तो आपको ऐसी जगह दबा आना चाहिए और शनिवार के दिन ये कार्य करना चाहिए।
उसको खा सकें चींटियाँ, ठीक है।
शुक्र Rahu का कॉम्बिनेशन आ रहा है तो फिर ये क्रिया थोड़ी सी बदल जाती है, है ना, लेकिन अकेला Rahu बैठा है तो आपको ये शनिवार को ही करना है।
अच्छा, करना है। तो सर अब आते हैं हम इलेवेंथ पे।
जैसे इन्होंने अभी एक बात बोली थी ना, उससे मेरे दिमाग में दो रेमेडीज और आई हैं, वो भी बीच में बोल देता हूँ, रह जाएंगी।
हाँ जी, बता दो बता दो।
इन्होंने बोला कि बच्चों की तारीफ एक्सेस मत करें अगर बच्चों की कुंडली में Rahu दसवें भाव में हो।
हम्म। दसवें भाव में।
ये सेम चीज आपने तब भी नहीं करनी अगर आपकी कुंडली में Rahu पंचम भाव में है। अपने बच्चे की एक्सेसिवली तारीफ नहीं करनी है,
अच्छा। अच्छा, अगर मेरी कुंडली में भी है तो भी मुझे अपने बच्चे की नहीं करनी चाहिए,
अपने बच्चे की नहीं करनी। बच्चे की तो तब बोला जब उसकी कुंडली में दसवें भाव में, अगर आपकी कुंडली में पंचम भाव में Rahu है तो नहीं करनी।
उसकी कुंडली में हो तो भी नहीं करना। अच्छा।
अच्छा, आज आपने त्रिशला जी के साथ इतना समय हो गया, आपने कभी सुना कि यशी की बहुत ज्यादा तारीफ कर रही हूँ?
नहीं।
आपके सामने लाइव एग्जाम्पल है,
अच्छा, आपके है फिफ्थ हाउस में
ये आपके सामने लाइव एग्जाम्पल है। नहीं, ये अपना बोलेंगे कि भाई ठीक है वो करे, जबकि शी इज अ ब्रिल, मतलब वो एक्चुअल में she is a brilliant girl.
कर रही है। हम्म।
वो इस फील्ड की कैसी है वो तो चलिए एक अलग बात होती है, बट इन जनरल में भी वो बहुत अच्छी बच्ची है।
हम्म। हाँ।
फिर भी आप कभी नहीं सुनोगे, अभी ऑफ द कैमरा भी जब हम बातें कर रहे थे इन्होंने कोई तारीफ नहीं करी, इधर उधर की बातें, हाँ वो भी ये भी कभी नहीं करती। फिफ्थ हाउस Rahu में ऐसा करने से आपके और आपके बच्चे के बीच में एक मटीरियलिस्टिक रिश्ता बन जाएगा, जो एक्चुअल प्यार और इज्जत जो आज मिल रही है वो मिलनी धीरे धीरे बंद हो जाएगी।
अच्छा,
Rahu आर्टिफिशियल है, Rahu रियल नहीं है, तभी तो शीशा, मिरर इज Rahu, चला हुआ है, तो इसलिए फिर वो रिश्ता भी वैसा बन जाता है।
छलावा है। ठीक है। और एक एक और आप बताने वाले थे, दो।
ठीक है। दूसरी चीज, अगर आपके चौथे भाव में Rahu है तो जीवन में कभी भी सेकंड फ्लोर नहीं रहना, रहने के लिए कोई भी फ्लोर ले लीजिए लेकिन सेकंड नहीं लेना।
अच्छा। अच्छा, और इसके पीछे का रीजन क्या है?
बेसिकली सेकंड फ्लोर जो होता है वो Rahu, फर्स्ट फ्लोर शुक्र, सेकंड फ्लोर Rahu का ही होता है।
अच्छा।
और चौथे भाव में Rahu अगर आ गए और आपने वो दे दिया तो घर में डिप्रेशन, अगर चौथे भाव में Rahu आ गए तो घर में डिप्रेशन का योग बना देंगे, एक ना एक मेंबर डिप्रेशन का आदी हो ही जाएगा।
अच्छा। ओके। ओके। अच्छा।
अवॉइड करो ना, क्यों चक्करों में पड़ना है, और डाउनफॉल भी दे सकता है बाकी प्लैनेट्स कैसे।
एक और चीज मैं बस याद करा रही हूँ अभय को, अभय आपको बताएंगे ये चीज भी।
हाँ जी।
प्लेसमेंट ऑफ Rahu भी ये बताती है कि आपके घर में किस दिशा का जो बाथरूम है वो आपके लिए सुटेबल है और कौन सा नहीं है।
बिल्कुल, इसको हम एस्ट्रो वास्तु बोलते हैं।
अच्छा। हम्म।
बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं, हमारे पास आते हैं, ऐसा बोलते हैं कि जी हमें एस्ट्रो वास्तु सीखना है, हमने वास्तु सारा सीख लिया, मैं एस्ट्रो वास्तु सीखना। मैं एक ही क्वेश्चन पूछता हूँ, आपने astrology आती है? जी आती है। मैं तीन क्वेश्चन पूछता हूँ, इसलिए अगेन ऐसे सर चढ़ के नहीं, देखने के लिए कि फीस लेके भी इनको आएगा तो उनको जब astrology का ज्ञान पूरा नहीं होता, यही नहीं पता कि कारकत्व क्या है, कौन सा चीज किससे जुड़ रही है, तो मैं फिर बोलता हूँ कि एस्ट्रो वास्तु अभी आपके लिए नहीं बनी।
आएगा नहीं आएगा। हम्म। हम्म।
वैसे मार्केट में बहुत घूम रहा है एस्ट्रो वास्तु, बट जो इन्होंने बात बोली कि Rahu की प्लेसमेंट से आपके स्पेसिफिक घर की जगह में वॉशरूम्स नहीं होने चाहिए, आपकी कुंडली, आपके घर में वॉशरूम के जो दरवाजा है उसमें चूं की आवाज नहीं आनी चाहिए, झटके से लाच नहीं लगना चाहिए, नहीं तो आप अपने कुंडली में खुद ही ग्रहण बना लेंगे, नहीं भी होगा तो सूर्य Rahu.
अच्छा। अच्छा।
आपके घर में सीपेज की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, लीकेज की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, दरारें नहीं आनी चाहिए, गुरु Rahu आप खुद क्रिएट कर लेंगे और घर के मेंबरों के ऊपर आप उसका इफेक्ट देखेंगे,
दरारें नहीं आनी चाहिए,
अच्छा।
वो सारे सिम्टम्स आएंगे जो इनके बताए गए। तो ये एस्ट्रो वास्तु एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, बट पहले astrology के कारकत्व आने चाहिए।
हम्म।
Rahu in the eleventh house, अगर Rahu ग्यारहवें भाव में होगा तो ऐसा जातक कभी कभी थोड़ी गलत कंपनी में पड़ जाता है और उसको ऐसा लगता है कि मेरे दोस्त ही सब कुछ है, मेरे बड़े सपोर्टिव है, बट वो एक कहावत सुनी आपने, friend in need is a friend in deed, वो इनके साथ बिल्कुल नहीं होती।
अच्छा। समय के समय सब गायब।
जिस समय में नीड होगी उसी समय इनका दोस्त गायब होंगे और उसके बाद अरे बता बता क्या हो गया था, उस समय कोई नहीं पहुंचेगा। और इनकी डिजायर्स भी बड़ी फ्लक्चुएटिंग होती हैं, बहुत ज्यादा, और कभी कभी रीच से बहुत बाहर,
अच्छा। ओके, मतलब ये जो पहुंच नहीं सकते उसको भी।
कभी कभी उससे बहुत ज्यादा। उसमें क्या होता है, ये कभी गलत स्टेप्स भी ले लेते हैं, गलत चीज, क्योंकि आपकी सोच कहीं गुना ज्यादा ऊपर चल रही है रियलिटी से।
ओके। अच्छा, तो मतलब ये क्राइम व्राइम और उसमें भी पढ़ सकते हैं,
ऐसा बोलना, ऐसा बोलना तो गलत है। ग्यारहवें भाव का Rahu कोई बुरी प्लेसमेंट नहीं है कि ऐसा नहीं है कि ग्यारहवें भाव का Rahu है तो क्रिमिनल होगा, नहीं, मतलब कि वो कुछ भी कर सकते हैं।
पढ़ सकते हैं। अच्छा।
जैसे ऐसे तो इलीगल काम तो अष्टम भाव के Rahu भी देते हैं, ऐसा जातक कर सकता है, लेकिन सिर्फ ये बात बोल देना ये सही नहीं है, इसमें और प्लेसमेंट्स भी देखने।
अच्छा। अच्छा। हम्म। ओके।
तो ग्यारहवें भाव के Rahu के अंदर फिलहाल के लिए एक चीज जो आपको खास माननी है और वो ये है कि फ्रेंडशिप के चक्कर में, सोशल सर्कल के चक्कर में, मोबाइल फोन की रील्स के चक्कर में अपने आप को ज्यादा ओवर मत घुसेड़ दो कि आपकी खुद की लाइफस्टाइल और उसका कुछ लेना देना ही खत्म है सब।
हम्म। ओके। ठीक है।
उस समय में धोखा देगा जिस समय में आपके पास कोई नहीं होगा।
सबसे ज़्यादा जैसे कर्ण को धोखा दिया था, कर्ण को वो हुआ था कि जिस टाइम उसको सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी अपनी विद्या की, तभी नहीं मिला था उसको।
कोई नहीं था उस। एक और चीज़ जो इलेवेंथ के Rahu की आपको रेमेडी देने से पहले बता दूं, आजकल एक चीज़ और बहुत चल रही है मार्केट में, मुझे नहीं पता आप लोगों को कितना पता है, लेकिन हम लोग चूंकि इसी फील्ड में हैं तो हमें तो आए दिन सुनने को मिलती है।
आजकल ना सोशल मीडिया के थ्रू बहुत सारे रिलेशनशिप स्टार्ट होते हैं, फेसबुक, Instagram एंड ऑल, इनसे
हाँ, बहुत सारे भी नहीं, बल्कि मैं तो कहूँगा 95% रिलेशनशिप आजकल यहीं से स्टार्ट हो रहे हैं।
उनसे ही बन रहे हैं। पार्टीज में है ना, वो आपका एक किसी के थ्रू आप मोबाइल पे WhatsApp ग्रुप एंड ऑल, इन सब चीज़ों से फिर वहां पर क्या होता है, आपका एकदम से ऐसा आपको लगने लगता है कि इसी व्यक्ति के साथ मेरा सोल कनेक्शन है और ही और she is only the one जिसके साथ मैं जी सकता हूँ।
हम्म
मैंने आज तक किसी के साथ ऐसा अनुभव नहीं किया जैसा मैं इसके साथ अनुभव करता हूँ या करती हूँ, और यही केवल वो इंसान है जिसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ।
हम्म
मतलब वो एक ऐसा फेज आ जाता है कि व्यक्ति अपना सब कुछ त्यागने को तैयार है।
उस एक इंसान के लिए।
सामने वाला उसको इमोशनली भी यूज कर रहा है, सामने वाला उसको फाइनेंशियली भी यूज कर रहा है, सामने वाला उसको फिजिकली भी यूज कर रहा है कि चलो अपन लिव इन में रहेंगे तो लिव इन में रहने चल दिए, माँ बाप की प्रतिष्ठा जाने दो, लोग क्या कहेंगे जाने दो। यहाँ वो केतु को ऊपर कर रहे हैं, लेट गो कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे लेट गो नहीं करना, यहाँ पर आपको दुगना सोचना है, आपको यहाँ पर राहु के तत्व को लाके रिसर्च करनी है, ये बंदा कैसा था, इसका पास्ट कैसा था, इसके साथ और क्या चीजें हमको वो करनी चाहिए थी।
हम्म फिर तो गलत चीज़ को।
राहु की दशा महादशा के अंदर अगर किसी का रिलेशन बना है तो वो टूटेगा ही टूटेगा।
अच्छा,
और सोने पे सुहागा करेला और नीम चढ़ा कि अगर वो आपको मिला भी सोशल प्लेटफॉर्म से है तो
वो भी राहु है क्योंकि
ठीक। तो ये वाला चीज ना आजकल आप बहुत ज्यादा देखेंगे कि आपने सोशल मीडिया पे उस व्यक्ति के साथ संपर्क करा। आजकल तो देखिए WhatsApp है, फेसबुक पे, Instagram पे पिक्चर शेयर होती हैं, टिंडर है, आपने अपनी पिक्चर शेयर कर ली, अब सामने वाला आपको ब्लैकमेल कर रहा है।
टिंडर है। अच्छा, ये भी बहुत हो रहा है।
आप मैरिड है तब भी आपके साथ यही हो रहा है। और फिर ऐसा हाल हो जाता है कि उस व्यक्ति के साथ उनको लगता है कि नहीं, यही भगवान है मेरा, मैं ही इसकी मीरा हूं, ये मेरा कृष्ण है।
ठीक है।
और इसके साथ अगर चंद्रमा जुड़ गए ना, <clears throat> इसके साथ अगर चंद्रमा जुड़ गए, चंद्र राहु ग्यारहवां भाव जो उन्होंने बोला, ऐसा जातक इंसेन हो जाता है।
अच्छा,
उस हद तक उसको, उस जातक के अंदर वो लगता है। मैरिड लोग भी हमारे पास आते हैं, अपने से कम उम्र के लोगों के साथ हमारा रिश्ता बनवा दो, चंद्र Rahu in the eleventh house.
पागलपन, पागलपन की हद तक हो जाता है।
<clears throat> अगर, अगर वो इस मीडियम के थ्रू ऐसे मिलते हैं तो यहाँ जैसे इन्होंने बोला कि राहु का यहाँ पर आपको रिसर्च करनी है, सोचना है। मैं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा अटैच मत हो भाई, तो ज़्यादा ही अच्छा है, ठीक है ना, कोई बात छोड़ दो, बहुत ज़्यादा मत घुसो उसमें।
आप समझाने जाइए, आप उनको बोलिए ये आपका कार्मिक रिलेशन है, क्योंकि डेफिनेटली कार्मिक रिलेशन है,
Rahu है।
हम्म।
Rahu आ गया तो कार्मिक ही रिलेशन आ गया। लेकिन उनको क्या लगता है, नहीं नहीं आप कैसे कह रहे हो कार्मिक है, ये तो हमारा ट्विन फ्लेम है, ये हमारा सोल कनेक्शन है, पिछले जन्म का हमारा रिश्ता है। सब चीजों को दाव पे लगा रहे हो और एक दिन आकर आप उस स्टेज में खड़े हो गए जहां पर आपका सब कुछ बर्बाद हो गया। ये Rahu है, ये Rahu का रिलेशनशिप है।
अच्छा, तो संभल के रहना चाहिए।
इन चीजों से बहुत संभल के चलना चाहिए और Rahu को बहुत डेप्थ में समझने की जरूरत है।
ओके।
Rahu को हल्के ग्रहों के में मत लीजिए।
नहीं, मैं तो अब और ज़्यादा बल्कि इसको पढ़ना पड़ेगा Rahu को, क्योंकि जितना हम लोगों ने जान लिया है अभी इलेवेंथ हाउस तक।
Rahu विद नेपच्यून अगर आपकी कुंडली में कॉम्बिनेशन बना गया ना, तो आप ये मान के चलिए आप अपना सब कुछ जिसके लिए लुटा देंगे। मेरे पास एक बहुत जबरदस्त इसका एग्जाम्पल है। एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन था, एक लड़की के साथ उनका अफेयर चालू है, उनके यहीं पे एक रिसेप्शनिस्ट थी, फिजिकल रिलेशंस चालू हुए, और किस हद तक आप मानते हैं कि उस व्यक्ति का नशा, उस लड़की का नशा होगा उस व्यक्ति के ऊपर। उसने अपना सब कुछ उस बंदी के नाम कर दिया, अपनी सारी प्रॉपर्टी लुटा दी, अपना सब कुछ दे दिया।
अच्छा।
उस लड़की ने उसके ऊपर दुनिया भर के केसेस लगा के उसको जेल में डाल दिया।
अच्छा,
उसके बावजूद भी उस व्यक्ति की डिमांड क्या थी आपको पता है? एक बार, सिर्फ एक बार मुझे मेरी वापस वही वाली पोजीशन पे खड़ा करवा दीजिए। क्यों? क्योंकि मुझे फिर उसके साथ एक रात काटनी है।
मतलब ऑब्सेशन, पागलपन हो गया है तो एक तरीके से।
तो उस लेवल का जो पागलपन है, जुनून, फिर आपको ये नहीं देखना कि सामने क्या उसका अंजाम होना है, कौन उससे प्रभावित होगा, किसके लिए अच्छा होगा, किसके लिए बुरा होगा। नहीं, अपनी चीज के लिए किसी भी हद से गुजर जाना, ये भी Rahu है।
अच्छा, तो हम इसकी
ठीक, बट कॉम्बिनेशंस होने चाहिए, है ना। कॉम्बिनेशंस ही बताते हैं कि फिर आप किसके साथ क्या रिजल्ट्स ये दे रहा है। ठीक है, इलेवेंथ हाउस में अगर आपके Rahu है तो आपको प्रत्येक शनिवार को तेल से चुपड़ी हुई रोटी काले कुत्ते को जरूर खिलानी चाहिए।
अच्छा, तेल भी आप बता दो कौन सा?
सरसों का तेल।
सरसों का।
आपको अपनी नाभि पर शनिवार के दिन घी जरूर लगाना चाहिए। पुष्य नक्षत्र हो तो आपको ये कार्य जरूर करना चाहिए।
अच्छा, ठीक है।
ठीक है, बैलेंस्ड रहता है व्यक्ति। ऐसे लोगों को अपने से बड़े बुजुर्गों के चरण स्पर्श जरूर करने चाहिए।
ओके, क्योंकि फिर वो थोड़ा सा ग्राउंडेड भी रहेगा।
हाँ, आपको अच्छी किताबें जिनके अंदर कुछ अच्छी चीजें हो। और मैं बोलूंगी धार्मिक तो सब कहेंगे धार्मिक किताबें क्या, लेकिन जहां से आपको कुछ सीखने को मिले, बड़े मतलब अच्छे लोगों की जीवनियां पढ़ लीजिए, आप कोई अच्छी स्टोरीज पढ़ लीजिए, कुछ मोटिवेशनल स्टोरीज पढ़ लीजिए, लेकिन कुछ अच्छी किताबें पढ़िए, है ना, ये बहुत आपके लिए फायदेमंद रहेगा।
अच्छा नॉलेज मिले जहाँ से। हम्म।
ऐसी चीज़ों को, ऐसी किताबों को बहुत ज़्यादा आपको अपनी लाइफ में नहीं पढ़ना है या नहीं देखना है ऐसी चीज़ों को जिनमें बेवजह का ज्ञान बहुत ज़्यादा हो। खास करके मैं इन, उन लोगों के लिए ये बात बोलूँगी जो बहुत ज़्यादा पॉर्न देखते हैं,
अच्छा।
उनके लिए ये इलेवेंथ हाउस का Rahu बहुत खतरनाक हो जाएगा भाई, बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा।
अच्छा, जो लोग जो पॉर्न ज़्यादा देखते हैं।
सात्विक रहने की जरूरत है ना आपको, अच्छे विचार, अच्छे काम, अच्छा भोजन करिए।
अच्छा।
कहते ना जैसा भोजन हम करते हैं मन भी वैसा ही होता है, सोच भी वैसी होती है, तो अच्छा भोजन करिए, बड़े बुजुर्गों के साथ टाइम स्पेंड करिए।
बिल्कुल। ठीक है।
आप अपने कार्य को करने से पहले किसी से एडवाइस जरूर लीजिए,
ओके।
क्योंकि ऐसा व्यक्ति जिसका इलेवेंथ हाउस में Rahu होगा, ऐसा व्यक्ति बहुत सारी चीजें अपनी अंतरात्मा से भी प्राप्त कर लेगा।
अच्छा।
इंट्यूशंस,
ओके।
है ना, आपको चीजें पहले से ही पता होंगी, अब इसमें ये होने वाला होगा, मूवी देखते देखते आप बता सकते हो अब इसमें ये होने वाला होगा।
ओके।
तो ये जो सारी चीजें हैं ना, ये इलेवेंथ हाउस का आपको Rahu देगा, लेकिन आपको उस चीज को कायम रखना पड़ेगा, मेंटेन रखना पड़ेगा, अपनी बॉडी को, अपने चक्रास को चैनलाइज करके रखना पड़ेगा, वरना ये विनाश जो करेगा ना वो फिर किसी से संभलेगा नहीं
देगा। तो पर लेकिन
गेन्स के लिए अच्छी प्लेसमेंट है। ग्यारहवें भाव के Rahu अच्छे गेन्स देते हैं, डिजायर्स भी फुलफिल करते हैं। तभी उन्होंने बार बार अपनी रेमेडी में बोला अच्छी किताबें, बड़े बुजुर्ग, ताकि आप सब्जेक्टिव रहे, एक लिमिट तक रहे।
हम्म।
ऐसे वाले विचार, दोस्त यार जो कि आपको कहीं से कहीं ले जाए, वो नहीं करना।
पागलपन नहीं करना, थोड़ा सा अपने आप को स्थिर रखना है, कंट्रोल में रखना है।
क्योंकि इनिशियली जो आप जिस चीज को चाह रहे हो वो सही है गलत Rahu को नहीं पता, वो आपको दिलवाएंगे भी।
हम्म। अच्छा।
तभी तो उन्होंने वो एग्जाम्पल दिया, उनकी हर बात का मतलब है, ये तो सुनने वाले के ऊपर है कि वो कैसे समझता है कि जी उसको वो लड़की के साथ रिलेशन बना, वो चाहता था, बन भी गया, फिर अंत देख लीजिए क्या हुआ।
हम्म। जी। अंत और अब उसको दोबारा चाहिए।
यही तो बात है।
और दोबारा मिल भी जाएगा, दोबारा मिल भी जाएगा, क्योंकि कुंडली जो है वो तो है बहुत सॉलिड कुंडली, बंदा जो भी चाहेगा वो उसको मिल जाएगा, लेकिन उस चीज को प्राप्त करके आप वापस कहाँ जाओगे?
अच्छा। अच्छा। जेल।
वही।
<laughs> अनटिल अनलेस।
तो ये उसकी कुंडली की बात कर रही है, ये स्पेसिफिक ये नहीं कि किसी का भी ग्यारहवें भाव में Rahu आ गया तो कुंडली, वो एक स्पेसिफिक चीज थी उनके माइंड में।
हाँ। हाँ समझ गया। तो
इसमें एक रेमेडी और जो मैं आपको देना चाहूंगी, जिसके इलेवेंथ हाउस के अंदर Rahu है ना, उससे अपनी बर्थडे के आसपास, देखिए बर्थडे वैसे तो लोग आजकल ना
बिल्कुल।
हम्म
डेट ऑफ बर्थ से मनाते हैं, जो मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, क्योंकि अगर इस तरह देखें तो आपके किसी भी वर्ष के अंदर आपकी बर्थडे सही आती ही नहीं।
हम्म। हम्म।
बर्थडे होता है वो दिन जिस, जो पंचांग के हिसाब से हो, मतलब वो तिथि जिस दिन आ रही हो वो आपका बर्थडे। तो तिथि अनुसार जो आपकी बर्थडे है उस दिन आपको दो चिड़िया लेकर पिंजरे में, जो कैद चिड़िया होती है, उनको आपको उड़ा देना चाहिए।
अच्छा, उनको भी आज़ादी, जैसे हमने पिछले पहले सांप को आज़ादी दिलाई थी, Rahu का ये काफ़ी उपाय है, मतलब जानवरों को आज़ादी देना।
हम्म, जी।
क्योंकि Rahu कैसा है, Rahu को अगर आप बांधोगे ना तो तो वो पता नहीं आपके अंदर क्या क्या कर देगा। उसको खुला छोड़ दो, जा भाई जा, तू अपना काम कर, मैं अपना कर रहा हूं।
जा।
पंछियों, पंछी हैं, पंछियों की जगह क्या है? आसमान। आप जाओ, आप आसमान में रहो, आप कैद रहोगे तो आप पूरे दिन चीची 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 करोगे तो क्या करोगे? मुझे इरिटेट।
बिल्कुल समझ गया। तो
<clears throat> सो अगर ट्वेल्थ हाउस में Rahu हो, इन जनरल में कैसे पता लगता है कि Rahu हमारे खराब होने वाले हैं, सही चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं?
हाँ,
आपके घर के इलेक्ट्रॉनिक्स खराब होना शुरू हो जाते हैं बार बार।
अच्छा, अगर आपके ट्वेल्थ हाउस में Rahu है तो इलेक्ट्रॉनिक्स,
नहीं नहीं नहीं, Rahu ही आपका,
ट्वेल्थ हाउस में नहीं, जनरल,
Rahu है,
हाँ।
जनरल अगर Rahu किसी भी घर में और आपको अच्छे रिजल्ट नहीं दे रहे हैं तो आपके घर के इलेक्ट्रॉनिक्स, नए खरीदे हुए इलेक्ट्रॉनिक्स खराब होने शुरू हो जाएंगे, शॉर्ट सर्किट्स होना शुरू हो जाएगा।
Rahu खराब हो रहा है तो हम्म। अच्छा,
ये Rahu की डगमगाती हुई पोजीशन आपकी कुंडली में बता रहे हैं कि Rahu आपके खराब होने वाले हैं या खराब चल रहे हैं।
ओके,
ठीक है, तो ये जेनरिक है कि जब भी अगर आप ऐसा फील करें, महसूस करें, तो एक एडवाइस जरूर लें, नहीं तो खुद अगर आप देखना जानते हैं तो उससे देख के उसके उपाय जरूर करें।
ठीक है।
अगर बारहवें भाव में Rahu है, <clears throat> ये बड़ी विचित्र सी प्लेसमेंट है।
हम्म।
सबसे पहली चीज तो जी इसके अंदर एक काम जरूर करें, इसके इफेक्ट क्या है वो बाद में बताऊंगा। दिन की एक मील किचन में बैठ के जरूर खाएं, दिन की एक मील किचन में बैठ के जरूर खाएं।
अच्छा, खाएं।
अब आ जाते हैं जी कि Rahu जो है वो बारहवें भाव में क्या देते हैं। फ्लक्चुएशन इन दी माइंड, सही करूं या गलत, इसका फैसला नहीं कर पाता जातक।
हम्म।
यूं तो कभी ऊपर चढ़ने की सोचेगा तो कभी बिल्कुल ही नीचे घुसने की, कभी कोई ऐसे कार्य करने की सोचेगा जो कि बियॉन्ड इमेजिनेशन है। आप भी नहीं सोच सकते यार तो हम लोग बातें करते हैं तो बड़ा शरीफ लगता था, जेल कैसे पहुंच गया, ये तो बड़ा ऐसे लगता उसने कोई कार्य किया होता है।
हाँ,
तो ये उस टाइप की चीजें ज्यादा बताते हैं।
अच्छा,
घर में रहेगा तो उसको लगेगा मैं बाहर चला जाऊं, बाहर रहेगा तो उसको लगेगा मैं घर आ जाऊं, देश में रहेगा तो मैं विदेश चला जाऊं, विदेश चला जाएगा तो लगेगा वापस इंडिया आ जाऊं।
वापस इंडिया आ जाऊँ।
तो ये, ये जो दौड़ाना है ना, एक जगह टिकने नहीं देना।
एक चीज इसमें और आती है, आप ही के कोई रिलेटिव, अगर इसमें राशि भी वो हो जाए तो तो हंड्रेड परसेंट करेक्ट बैठेगी ये बात, आपके हिडन एनिमी भी होते हैं।
अच्छा,
आप ही का कोई अपना हिडन एनिमी, मतलब मैं ऐसा नहीं कह रहा कि चाकू वाकू मार देंगे, ऐसे वाले एनिमी नहीं।
मतलब लेकिन
तंत्र मंत्र, नजर, दोष, बाधा, बंधन, वशीकरण,
<clears throat> करेक्ट करेक्ट, आप ही के घर का कोई सामान उठा के ले गए, आपको नहीं पता लग रहा, खिला के कुछ बना दिया, आपको नहीं पता लग रहा, तो यहाँ ये दिक्कत रहती है।
हम्म। अच्छा, मतलब तंत्र मंत्र भी हो सकता है इसमें अगर।
बिल्कुल हो सकता है। और आप ही का कोई, हाँ आप ही का
ऐसे व्यक्ति पे टोना टोटका सबसे पहले असर करता है।
अच्छा, और आपका ही कोई करेगा
कोई कोई वैसे भी आप अपना ही कोई करता है भाई, दूर का किसी को क्या लेना देना आपके जीवन में क्या चल रहा है क्या नहीं।
मोस्टली। हाँ हाँ, किसी को क्या लेना देना।
वो कहते हैं ना शरीका जो होता है ना, वही सबसे ज्यादा जेलस होता है।
हाँ जी।
और ऊपर से अगर आपकी सर्प योनि हुई और आपके राक्षस गण हुए तो तो ये आपके ऊपर प्रभाव डालेगा ही डालेगा।
अच्छा।
और 90% एस्ट्रोलॉजर्स ये चीज चेक ही नहीं करते। 45 को ये पता ही नहीं होना जो उन्होंने बात बोली है।
हैं?
अरे सर भी नहीं, ये क्या बोल दिया, ये तो हमने देखी नहीं।
इसके बिना तो कुंडली देखी नहीं जाती।
और किसी को प्लैनेट्स नहीं बिठाने आएंगे, वो, वो बिठाने नहीं आएंगे, ये क्या बोल दिया, ये तो हमने सीखा ही नहीं पूरे, हमने तो 1.5 साल का कोर्स किया था वहां से, क्योंकि इतने पेशेंस खत्म हो गए।
अच्छा, वो छह महीने वाले हैं।
Rahu का युग है ना, खत्म होते चला।
हम्म।
और जब से ये इंटरनेट आया है, ये तो मैं सच बता रहा हूं कि बहुत शुक्रगुजार हूं कि जिस समय मैंने astrology सीखी उस समय में सब चीजें नहीं थी,
तो, तो और
मैंने भी मैंने भी हमने तो जमीन पे बैठ के पेड़ों के साथ, हमारे बाबा तो पेड़ों को सुनाने के लिए कह देते थे कि पेड़ों को सुनाओ याद कर करके,
<laughs> उस समय ये चीजें नहीं थी। <clears throat> मेरे गुरु थे ना, अगर मैं 2 मिनट लेट हो जाता था, 8 बजे सुबह मेरी क्लास होती थी, तो मैं 2 मिनट लेट हो जाता था ना अगर, तो बोलते थे आज की क्लास तो कैंसिल है।
अच्छा,
आज इतनी ईगो कितनी हो गई है, पैसे दे रहे हैं, क्लास कैंसिल है, वो है, वो अलग बात उन्होंने मेरे से पैसे नहीं लिए थे, लेकिन फीलिंग आएगी ना, तो मैं बोलता था कोई बात नहीं।
नहीं पैसे नहीं लिए थे क्योंकि वो तो गुरु थे ना, वो तो अच्छी चीज़ सिखा रहे थे। तो उस टाइम आप फिर आपकी ईगो तो वैसे ही खत्म हो गई कि वो मुझे फ्री में ऐसा कुछ एक ज्ञान दे रहे हैं।
नहीं, वो टीचर थे स्कूल में, वो उसमें मतलब एक इंस्टीट्यूट में पढ़ाते थे, वो इंस्टीट्यूट से मैं निकाला गया था, तो क्योंकि मैं क्वेश्चंस बहुत पूछता था, तो उन्होंने मुझे बोला कि मैं तेरे को सिखाऊंगा, तो मैंने बोला सर चार्ज वो तेरे से नहीं लूंगा, ये तो किस्मत के खेल है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, किस्मत की बात है।
तो मैं क्या करता था उस समय, मैं बोलता मैं आपके पास बैठा हूँ, मैं नीचे बैठ जाऊंगा, मैं बैठा हूँ, आपको कुछ कह थोड़ी रहा हूँ। वो एक डेढ़ घंटा 2 घंटे उनके पास बैठे रहते तो उनकी एक वर्ड से मैं कुछ पकड़ लेता था।
अच्छा,
ये तो आपके ऊपर है, आज इन्होंने इतनी स्टोरी बताई, इतनी चीजें बताई, आप उसको इंटरप्रिटेट कैसे करते हो, उसमें से पकड़ते क्या हो?
पकड़ते क्या हो।
<clears throat> ये तो ज्ञान है, बट सुन के निकाल भी सकते हो ऐसा स्टोरी और उसको पकड़ के ग्रैब भी कर सकते हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
12वें भाव के Rahu के अंदर सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही रहती है कि वो अच्छे और बुरे का भेद नहीं कर पाता,
भेद नहीं कर पाते।
अच्छा।
उसे पता ही नहीं लगता कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। और ऐसे जातक को खासकर यह ध्यान रखना चाहिए, ये दोनों के लिए जी 9th house Rahu, 12th house Rahu, कभी भी कोई इलनेस का खतरा लगे तो कोशिश करके कोई जान पहचान वाले डॉक्टर पे जाएं, सीधा बड़े बड़े टेस्टों में ना जाएं, रेपिटेटिव टेस्ट होते स्टार्ट हो जाएंगे, निकलेगा कुछ नहीं।
हम्म। अच्छा,
और दे धनाधन टेस्ट कराओगे, एमआरआई, बायोप्सी, पता नहीं क्या क्या कराया होगे, उसी वहमों में चक्कर पे चक्कर घूमते रहोगे।
अब एंड में कुछ नहीं निकलने वाला।
Rahu इतनी जल्दी पकड़ में कहाँ आते हैं ब्रदर? Rahu नहीं आते।
तो मैम फिर कैसे पकड़ा जाए इस बारहवें हाउस के Rahu को?
बारहवें हाँ उसके Rahu को पकड़ने के लिए जैसे अभय ने बोला बहुत टेक्निक लगानी पड़ती है, और वी आर तो ब्लेस्ड कि हमारे ऊपर ठाकुर जी हैं तो वो तुरंत बता देते हैं, लेकिन सच में बहुत टेक्निक लगानी पड़ती है, बहुत ज़्यादा, जिसके अंदर जिसे कहते हैं ना एज एन एस्ट्रोलॉजर हमें ऐसा लगता है कि हमारी पूरी की पूरी शक्ति, पूरा का पूरा ज्ञान उसके अंदर हमको एक बारी को डालना पड़ता है, क्योंकि बहुत बारीक कैलकुलेशंस करके निकल पाता है कि हाँ भाई यही जड़ है, क्योंकि वो ना घुमा देगा आपको, वो आपको घुमा देगा।
जी। डालना पड़ता है। अच्छा,
कॉम्बिनेशंस ऐसे आपके आंखों के सामने आते रहे, एक भ्रम की पर्दा आ जाएगी आपके आगे, एक ब्लैक शीट आ जाएगी आपके आगे, आपको ना उसमें क्या दिखता रहेगा, शनि या सूर्य के साथ है इसलिए ये प्रॉब्लम है। नहीं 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 नहीं, यहाँ पर गुरु और मंगल है इस वजह से ये प्रॉब्लम है। आप उस Rahu के ऊपर उतना ध्यान, उतना फोकस ही नहीं दे पाओगे,
इस वजह प्रॉब्लम का मेन जड़ ये है।
और ऐसे में तब बहुत ज्यादा दिक्कत होने लग जाती है जब व्यक्ति भी इम्पेशेंट हो।
अच्छा।
न- जैसे अभी अभय ने बोला कि टीचर्स का जैसे हो, इनके टीचर चलो उन्होंने तो फी नहीं ली, वो एक अलग बात है। अब क्या होता है, जैसे अभी बात करनी है, हमने पैसे दिए, अभी बात करनी है, भाई वेट करो, आपकी बहुत कॉम्प्लिकेशन चीज है,
हम्म।
हम्म।
आप ही के फायदे के लिए टाइम आगे बढ़ा रहे हैं या पीछे कर रहे हैं, वेट तो करो। अब क्या समझाएं उनको, क्या समझाए कि आप ही के लिए वक्त मांग रहे हैं, आप ही के लिए अर्जी लगाई हुई है ठाकुर जी को, उनको तो सिर पे आने दो, वो आएंगे तभी तो बता पाएंगे, या हमें हमारे उस सेंस में आने दो, हमें हमारी गद्दी पर उस तरीके से बैठने दो कि बैठते ही वो चीज तुरंत क्लिक हो जाए।
बिल्कुल।
अब दिन भर में अगर आपने पांच या सात या दस चार्ट देख लिए और आपके पास ऐसा एक चार्ट आ गया तो आपकी नई वो पावर उस समय लगेगी। तो आप क्या चाहोगे, भाई कल सबसे पहली चार्ट
बिल्कुल।
हम्म करेक्ट।
यही खुलेगी।
फ्रेश माइंड से बैठूंगा।
एग्जैक्टली पता है ये और एक सबसे बड़ा दिक्कत हो गई है तरुण आज के लिए कि हमारे टाइम में जैसे अभय बोल रहे लिटरली वी आर ब्लेस्ड, अभय तो मुझसे बहुत छोटा है तो इन्होंने तो फिर भी बहुत बात की वो देखी, मैंने तो इससे भी पुराना गुरु शिष्य परंपरा देखी है।
हम्म।
और चूंकि मैं तो राजस्थान से बिलोंग करती हूँ तो मेरे यहाँ तो इन चीजों पे बहुत ज्यादा जैसे कहते हैं बात किया जाता है, गुरु के सामने जबान छोड़ो आंखें नहीं ऐसे से ऐसे होती थी।
करेक्ट।
और सीरियसली अभय यशी के भी गुरु हैं, यशी ने वास्तु अभय से ही सीखा, मैंने नहीं सिखाया, मैंने साफ मना कर दिया था कि मैं नहीं सिखाऊंगी। कहीं ना कहीं वो हो जाता है कि माँ है तो ढिलाई आएगी, मैंने बोला नहीं आप अभय से ही सीखो। तो आज भी जब कोई बात होती है या अभय मुझसे किसी चीज के लिए कुछ कहते हैं तो मैं एज अ मदर मैं अभय को ही बोलती हूँ, अभय मैं नहीं डिसीजन लूंगी इन चीजों के, आप गुरु हो, वो आपकी शिष्या है, आप डिसीजन लो, मैं नहीं लूंगी।
ये एक्चुअल बात है, <clears throat> एक्चुअल बात है।
अच्छा, आप देखो।
तो आजकल कौन दे रहा है ये? दे नहीं रहे।
कोई नहीं,
इम्पेशंसनेस हो रही है। कभी कभी आप कुंडली देख के ना इतना एग्जॉस्टेड हो जाते हो कि आपकी एनर्जी पूरी खत्म होती है। कुंडली देखना <clears throat> ये आजकल जो हम सोचते हैं ये वो चीज नहीं है।
खत्म हो जाती है।
कुंडली देखने में एक्चुअल में आपकी बहुत एनर्जी यूज होती है, बहुत।
बिल्कुल बिल्कुल
जो ये लोग करते हैं, ये पता है कैसे करते हैं, इनके पास सॉफ्टवेयर्स रेडी हैं, तो ये आपकी कुंडली बनाएंगे और सॉफ्टवेयर के थ्रू ये देखेंगे, आपको पाँच सात दस चीजें बताएंगे, उनमें से पांच चीजें सात चीजें तो आपके साथ काम करेंगी, बाकी दशा महादशा जो है वो आपकी वो उसमें से करेंगे।
हम्म
और आपको देख तो दिन के आप बीस पचास पच्चीस तीस जितना है आपके अंदर कैपेबिलिटी बोलने की, आप उतना कमा सकते हो, आप कमा लो।
हम्म
लेकिन एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर होगा और अगर वो मुझे इस समय देख रहा होगा और हम दोनों को सुन रहा होगा तो वो सेम ये बात बोलेगा जो हम बोल रहे हैं।
बिल्कुल।
एक कुंडली देखने के बाद तरुण अपने अंदर ऐसा लगता है कि पता नहीं हमने क्या कर लिया भाई, क्या चला गया हमारे अंदर से।
हम्म
ये तो मैं इस चीज़ से इसलिए भी अग्री कर सकता हूँ क्योंकि मेरे घर में भी ये एक एग्जाम्पल है। मेरी वाइफ अगर दो कंसल्टेशन कर लेती तो तीसरी की उसकी हिम्मत नहीं होती। और शाम को मैं जाता हूँ तो कहते यार मैं तो बहुत थकी हूँ, मेरे से अभी बात मत करो, मैं सो रही हूँ।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट
बात करने का मन नहीं करता। आप बिल्कुल एकदम ऐसा लगता है शांत होके अपने आप के साथ थोड़ा सा आत्ममंथन कर लो, अपने साथ वक्त बिता।
हम्म
आपको पता है हम दोनों क्यों रोजाना चाहे दस मिनट ही सही लेकिन हम बात करते हैं, और सीरियसली मतलब ऐसे दरबार में बैठे हैं जहां हम झूठ नहीं बोल सकते, हम दोनों मैक्सिमम टाइम कुंडली वुंडली इन पे बात ही नहीं करते।
हम्म।
बिल्कुल नहीं करते हैं हम, इधर उधर की करते हैं, बिल्कुल
astrology पे बात नहीं करते होगे, उससे ब, उससे बचने के लिए तो
अब मुझसे पूछेंगे अच्छा आप कहाँ गई थी, क्या कराई, अच्छा ऐसा कराई, अच्छा मैंने ये कर लिया, अच्छा वो हो गया, मतलब एज एन एज अ दोस्त हम एक दूसरे से बात करते हैं कि भैया इतना सब कुछ, इतना सब कुछ, वो राहु के तो मंगल पूरा दिन हो रहा है, हमें वो बात ही नहीं करनी है, हमें तो एक दूसरे से ऐसी बात करनी है जिससे बात करके एनर्जी वापस से जनरेट हो जाए
बिल्कुल इधर उधर की। <laughs> कोई कोई टेक्निकल टॉक्स नहीं।
हम्म वापस जा सके।
और हम अपने काम में वापस लग जाए।
ट्रिशला जी के हस्बैंड है संजय साहब। मैं बहुत बार इनको क्या बोलता हूँ, अच्छा आज साथ इनसे बात हो गई, सो गए, संजय साहब से बात करो, क्या चल रहा है उनका हालचाल पूछूंगा, अच्छा कैसा चल रहा है, क्या कर रहे हो, क्या नेक्स्ट, क्या नया लिया। वो भी मेरे से दस पांच मिनट बात करेंगे। फिर उसके बाद क्या होता है इससे सब हम तीन, मतलब जो जो इस फील्ड में होता है, अगर वो ऐसा नहीं करेगा ना तो उसके अंदर ना वो एनर्जी लेवल और वो चीज एग्जॉस्ट होना शुरू हो जाएगी और वो गलत गाइडेंस देना शुरू कर देगा।
बिल्कुल। हम्म
आप देखो प्लैनेट की पावर, हम जब भी राहु शुरू होने में कितना समय लगा है, देखो बारहवीं राशि पे आए हैं, टॉपिक देखो कहां मुड़ गया।
बिल्कुल, और एकदम ही उल्टी जगह है राहु।
राहु है, ये राहु है।
तो इसके भी मैं फटाफट से रेमेडीज बता दो, इससे पहले हम कहीं और निकल जाए।
<laughs>
<laughs> हम कहीं नहीं निकलेंगे, हम यहीं रहेंगे। तो जो राहु है ना, बेसिकली ये आपको क्या करता है कि ये आज की लाइफस्टाइल के अंदर इंसान के अंदर से पेशेंस खत्म करता जा रहा है, और बारहवें घर के राहु की सबसे बड़ी रेमेडी ही यही है।
ओके, पेशेंस।
मैं यही सिखाने की और बताने की बार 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 कोशिश कर रही हूं।
पेशेंस, धैर्य, अपने अंदर शांति, अपने स्वभाव के अंदर शांति, अपनी जबान पे शांति, अपने जीवन में शांति, अपने इर्द गिर्द जियो और जीने दो, ये वाला जो फैक्टर है,
बिल्कुल।
ऐसे लोगों को अपने से कम उम्र के लोगों के साथ समय व्यतीत करके उनके साथ खेलना चाहिए। बच्चों के साथ आपको तरह तरह की क्रिएटिविटीज करनी चाहिए।
ओके।
नहीं तो जैसा आठवें घर का Rahu था ना, बारहवें घर का Rahu भी वैसा ही काम करेगा। ऐसा व्यक्ति गलत चीजों में चला जाएगा।
बहुत जल्दी।
आप बारहवें घर के Rahu के कितने एग्जाम्पल्स आप खुद याद करो, अब है कितने एग्जाम्पल्स ऐसे आते हैं जो ये कहते हैं हम फलानी जगह धन खोद लें मिल जाएगा,
हम्म हम्म ये एक्चुअल बात है।
अच्छा।
<clears throat>
मैं ये सिद्धि कर लूं मुझे सिद्ध हो जाएगी। पंडितों के पास घूम रहे हैं सालों सालों से, और होता क्या है, मेंटली रूप से वीक हो जाते हैं, याददाश्त चली जाती है।
वीक हो जाते हैं।
ऐसा व्यक्ति थोड़ा थोड़ा पागल होने लग जाता है। बारहवें घर का Rahu है ना, तंत्र तुरंत प्रभाव करेगा,
अच्छा।
उसको तो दूर रहना चाहिए इस चीज से। एक बहुत अजीब सी बात कर रही हूँ जिसको लोग अभी फिर खंडित करेंगे, लेकिन करने दो, कोई बात नहीं है, हम हमारा काम है, हम तो सिखाएंगे, क्योंकि आने वाले युग के अंदर यही चीजें इनकी मदद करेंगी और इन्हीं चीजों से लोग बच पाएंगे।
जी।
तो आप खंडित करो तो करो, लेकिन जिसने अपनी जेब में रख लिया ना, उसके लिए तो ये एक तरीके से संजीवनी बूटी का काम करेगी।
क्या?
बारहवें घर का Rahu व्यक्ति को कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से गलत चीजों में जाने से उसको भूत प्रेत पिशाच योनि में मृत्यु के बाद लेकर जाएगा ही जाएगा।
अच्छा, तो इसको कैसे रोका जाए मैम?
सात्विक चीजों पे आ जाओ ना, तंत्र पे क्यों जा रहे हो, सात्विक पे आ जाओ, मंत्रोच्चारण करना चालू कर दो, पूजा पाठ करना चालू कर दो, रुद्राभिषेक करो, मधुरा अष्टकम करो, लिंगा अष्टकम करो, नटराज स्तुति करो।
अच्छा,
कम है क्या सात्विक में हमारे पास चीजें करने के लिए?
और पेशेंस रखो।
हाँ, पेशेंस तो पेशेंस ही तो है।
पेशेंस रखो
<clears throat> आप अगर रोज का एक रुद्राभिषेक कर लो, पेशेंस अपने आप आ जाएगा।
बिल्कुल।
बिल्कुल, बहुत इजीली और बहुत अच्छे से। बारहवें भाव के Rahu के लिए आपको एक चीज और बताता हूं, ऐसे जातक को ना थोड़ी सी नरिशिंग भी करनी चाहिए।
हम्म।
जैसे कि एक नर्स सेवा करती है ना, ऐसे उसको किसी की सेवा करनी चाहिए। अगर पॉसिबल नहीं है तो थोड़ी सी मेडिसिन की डोनेशन, जाके देखे कि लोग कैसे तकलीफ में होते हैं बेचारे, थोड़ा सा ग्राउंडेड हो, देखो, उससे भी आपको
हम्म। अच्छा। ओके।
कौड़ियों की सेवा करनी चाहिए, जिनको कोढ़ हो जाते हैं ना, ऐसे लोगों की सेवा करनी चाहिए।
कोड़ियों की।
पता लगता है कि परमात्मा ने हमें अच्छा दिया। वो कहते हैं ना कंफ्यूजन जो थी ना कि बुरा या अच्छा, तो आप तो फिर आप अच्छे की तरफ जाओगे, कंफ्यूजन हट जाएगी।
हम्म। वो अपनी आंखों से दिखता है तो ठीक है।
बारहवें घर के Rahu के जातक को महीने में कम से कम पांच दिन, कोई भी पांच दिन आप तय कर लीजिए, महीने में पांच दिन लगातार, ये नहीं कि आज किया फिर चार दिन बाद, पांच दिन लगातार आपको जमीन पर सोना चाहिए।
अच्छा। अच्छा।
उससे कमर भी सीधी हो जाएगी, हेल्थ बेनिफिट भी है।
<laughs> जानते हो आप क्यों, क्या है इस रेमेडी का मतलब?
नहीं बताइए।
जमीन क्या है? भूमि।
भूमि।
भूमि मतलब मंगल। नव ग्रहों में सिर्फ, अभी तक आपने Rahu का जितना भी सुना सारा वर्णन क्या सुना कि Rahu सबसे बलवान, सूर्य को ग्रहण लगाने वाले।
हाँ हाँ।
नव ग्रहों में सिर्फ मंगल ऐसे ग्रह हैं जो Rahu को कंट्रोल कर सकते हैं।
अच्छा, मैं अभी पूछने ही वाला था कि कोई तो एक ग्रह होगा जो इनको भी, Rahu भगवान को भी हमारे ओवर पावर कर सके।
<laughs> सिर्फ मंगल ऐसे ग्रह हैं जो Rahu को कंट्रोल कर सकते हैं। भूमि मंगल है,
अच्छा,
ठीक है ना? तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है।
तो ये मंगल जैसे आपने बताया, तो अगर ये Rahu और मंगल एक ही उसके अंदर है।
युति में दिक्कत हो जाती है, युति में दिक्कत हो जाती है,
अच्छा, उसमें दिक्कत नहीं।
अंगकारक दोष बन जाता।
अंगारक हो जाता है, युति में दिक्कत है।
अच्छा,
मंगल की दृष्टि Rahu को कंट्रोल कर सकती है।
ओके।
मंगल पे भी पावर होनी चाहिए,
अच्छा, तो कुछ ऐसे ग्रह हैं या ये नौ पे भारी रहता है ये अपना?
भारी नहीं रहता ये किसी पे भी, छाया किसी पे भारी थोड़ी रहती है, उनकी क्वालिटीज को बढ़ा देती है, अच्छी या बुरी, आपकी किस्मत, आपकी कुंडली, अच्छी भी बढ़ाएगी, बुरी भी बढ़ाएगी।
अच्छा। अच्छा, तो मतलब अगर आपके अच्छे ग्रह के साथ Rahu आ गया तो आपके लिए अच्छा होगा।
वो अच्छा हो आपकी कुंडली में, ये भी तो जरूरी है।
अब जैसे
हाँ।
अब जैसे इन्होंने शुक्र Rahu का एक कॉम्बिनेशन दिया था अफेयर, उसका एक दूसरा मतलब भी है, आपके पास लग्जरी कंफर्ट एकदम से बहुत ज्यादा भी आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दोनों चीजें हैं ना, दोनों पहलू हैं।
हाँ, ठीक है।
Rahu का काम बढ़ाना है, उसने बढ़ाना है।
अच्छा।
अब मैं आपको एक वैसे एग्जाम्पल दे देता हूं, किसी की भी लाइफ में भयंकर सबसे गंदी बीमारी हम आजकल कौन सी सुनते हैं जो बड़ी कॉमन होती जा रही है?
कैंसर।
कैंसर। बिना Rahu के नहीं हो सकती है, क्योंकि कैंसर मल्टीप्लाई होता है, शरीर में फैलता है, बिना Rahu के नहीं हो सकता, बिना Rahu के नहीं हो सकती।
अच्छा। ओ हाँ, वो भी सेल्स भी उसके मल्टीप्लाई होते हैं। तो सबसे पहले तो यही चेक कराओ।
Rahu का कनेक्शन होना चाहिए।
अच्छा, तो बड़ा मज़ा आया।
हाँ, सही।
तब आपको याद है मैंने आपके साथ एक पॉडकास्ट बनाया था और मैंने कहा था कि जिसके ऊपर तंत्र मंत्र का इफेक्ट होता है ऐसे व्यक्तियों को कैंसर होता ही होता है।
हाँ।
अब समझ में आया कॉम्बिनेशन?
हाँ, क्योंकि Rahu तंत्र मंत्र से जुड़ा हुआ है और
हम्म,
और हमने एक्चुअली जो ये एपिसोड चालू किया था और आपने जब ये क्वेश्चन किया था कि आप दो एक एक मयान में दो तलवार कैसे, तो बेसिकली ना तलवार बनो ही मत ना,
तंत्र मंत्र। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
हम्म, हम्म,
ऐसा सोचो ही मत ना कि हमें तो एक दूसरे की काट करनी है। किसी ने अगर कोई अच्छी बात बोली है या किसी ने कोई अच्छी चीज बोली है तो आप उस चीज को सबसे पहले पॉजिटिव मैनर में दूसरे को समझा दो कि देखो उन्होंने अगर ये बात बोली है तो इस बात का ये मतलब है और आपको इस तरह इस चीज को ऐसे करना चाहिए।
हम्म। करना चाहिए। बढ़िया।
एक चीज और आपने बहुत कॉमन आजकल देखी होगी और बहुत विवादित भी चीजें रह रही हैं आजकल बहुत ज्यादा, कि लोगों का ऐसा मानना है कि जो कथावाचक हैं या जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं या जो इस फील्ड के लोग हैं, वो लोग जो हैं वो आ, पैसा, लग्जरी या इन चीज़ों के पीछे क्यों जा रहे हैं, उनको क्यों जाना है इन चीज़ों के पीछे।
हम्म। हम्म।
मुझे औरों का तो नहीं पता कि वो क्यों जा रहे हैं या क्यों जाना है, मेरे को नहीं मालूम, लेकिन मुझे अपना पता है कि मेरा ध्येय क्या है, मुझे क्या करना है। और बीइंग अ फ्रेंड, अभय आज से नहीं, शायद जब से अभय मुझे सुनना चालू करें, अभय ने मेरी एक ही रट सुनी होगी, सिर्फ एक ही चीज़ है जो शायद अभय ने सुनी होगी कि इसको चाहिए, अदरवाइज तो मैं कभी कुछ कहती नहीं कि मुझे कुछ, बस घुमा फिरा के एक ही चीज़ है जो मेरे मुंह पे हमेशा रहती है कि आ, मुझे बस अपने ठाकुर जी का मंदिर चाहिए, मुझे अपने ठाकुर जी का मंदिर चाहिए इन एनी कॉस्ट।
ठाकुर जी का मंदिर। <laughs>
वो Rahu वाली जो जुनूनियत है ना, वो है मुझ में कि मुझे कुछ भी करना है। आप मुझे अगर ये भी बोलो ना कि आप trishla जी इसके अलावा कोई और काम कर लो, उससे पैसा कमा लो और ठाकुर जी का मंदिर खोल दो, तो I am ready to do.
अच्छा,
लेकिन मेरी बदकिस्मती है कि मैं इसके अलावा कुछ और कर नहीं सकती।
और कुछ कर नहीं सकते।
तो ये मेरा अपना सोचना है। लेकिन जो ये और लोगों की बात कर रही हूँ, जो और लोग भी कर रहे हैं, देखिए जीवन यापन के लिए आप जो भी कार्य कर रहे हैं उससे पैसा कमाना गलत नहीं है।
बिल्कुल।
बहुत पहले की बात है, आ, मैं उस समय फ्री कंसल्टेंसी लेती थी, मैं किसी से चार्जेस नहीं, हाँ पर अब नहीं लेती हूँ, अब ये पहुंच मत जाना कह के कि अब तो भाई बिल्कुल नहीं।
अच्छा भाई ये लोग सुन लो, फ्री में भी लेती थी। <laughs>
फ्री लेनी भी नहीं चाहिए, उससे आप अपने ऑपोजिट हाउसेस एक्टिवेट कर रहे हैं, तो सामने की एनर्जी एक्सचेंज करो ना।
हाँ नहीं, बिल्कुल।
<clears throat> जब हम आ, उस समय मैं करती थी, मतलब मैं फ्री कंसल्टेंसी लेती थी, तो एक कोई मेरे यहाँ पर आए, उन्होंने मुझसे कहा कि आ, तुम ना ये ये वाली किताबें पढ़ो।
ओके।
तो मैंने उनसे पूछा कि अप्रॉक्स कितने की आएंगी? तो उन्होंने कहा कितने की आएंगी मतलब तुम्हारे यहाँ तो इतनी भीड़ लगी रहती है, और बहुत भीड़ लगी रहती थी मेरे यहाँ।
अच्छा।
तो बोले कितने की आएंगी मतलब तुम्हारे यहाँ तो इतनी भीड़ लगी रहती है, तुम पाँच दस हज़ार रुपये की किताबें नहीं खरीद पाओगी। तो मैंने बोला नहीं, बजट देखना पड़ेगा भाई, हस्बैंड की जो तनख्वाह आती है उसमें से ही चीज़ें निकालनी पड़ेंगी, तो बजट देखना पड़ेगा। तो मैंने कहा आप मुझे बताओ मैं कितने महीने में इकट्ठा कर पाऊंगी, मैं कैलकुलेशन करूंगी उस चीज़ की, तब मैं ऑर्डर करूंगी, तब मैं मंगाऊंगी। बहुत सालों पुरानी बात हो गई। तो उन्होंने मुझे एक बात समझाई, उन्होंने मुझसे कहा बेटा अगर तुम अपने ज्ञान को बांट कर उसकी वृद्धि नहीं कर पा रही हो
हम्म।
तो उसको अर्जित करने का मतलब क्या? ठीक है तुम फ्री कंसल्टेंसी कर रही हो, लेकिन शायद तुम ये किताबें लाओ, इसको और पढ़ो तो तुम उनकी और मदद कर पाओ।
हम्म।
तो कम से कम उतना तो लेना चालू करो जिससे तुम उन्हीं लोगों का भला करो
और अपने ज्ञान की वृद्धि हो सके।
और अपने ज्ञान की वृद्धि हो सके और तुम्हारी सलाह सही जगह पर जाए।
चलो थोड़ा बहुत स्टार्ट करा लेना, फिर थोड़ा सा आगे गए। तो फिर उनसे मेरी किसी दिन बात हुई तो उन्होंने बोला कि देखो तुम बहुत नेगेटिविटीज़ लेती हो, क्योंकि तुम इस पहले मैं बहुत करती थी, ऊपरी भी बहुत उपाय करती थी भूत प्रेत वाले, अब तो मैंने छोड़ दिया, अब तो मेरे हस्बैंड करते हैं, मैं नहीं करती भाई। तो उन्होंने कहा देखो इसके लिए बल चाहिए और पीछे एक पूरा का पूरा आपको समूह चाहिए जो आपके उस चीज को उस समय कंट्रोल करके रखे।
हम्म।
अगर वो नहीं होंगे और एक क्षण के लिए भी चीजें टूट गई तो सब खत्म। तो आपको अपने पीछे मजबूत टीम रखनी पड़ेगी अपनी इस चीज को बरकरार रखने के लिए।
बरकरार रखने के लिए।
तो मैंने बोला ठीक है भाई, वो भी करते हैं। फीस थोड़ी बढ़ाई, टीम बढ़ाने लगे। तो ऐसे कर करके स्टेप बाय स्टेप कहीं ना कहीं जब कोई आपके नियमित कुछ काम कर रहा है ना, तो वो कहीं ना कहीं आपका भला तो कर ही रहा होता है। ठीक है, उसमें उसका अपना भला है, कोई बात नहीं है। लेकिन आज आप पॉडकास्ट बना रहे हो, आप अपना भला सोच रहे हो, लेकिन आप लोगों का भी तो सोच रहे हो।
बिल्कुल,
तरुण भाई फीस लेके काम बनवा देना, <clears throat> उनका काम हो जाए तो इसमें भी दुआएं मिलती हैं, तो ये कोई मेरे ख्याल से तो गलत बात शायद नहीं है।
वो वो भी बहुत बड़ी बात है। बिल्कुल, मोस्टली लोग तो पैसा लेके भी गलत काम करवा देते हैं।
हाँ, ये दोनों ही चीजें अगेन राहु का कंट्रोल ऑन योर माइंड।
अच्छा, तो ये फिर वापस हम घूम के, इतना घूम के फिर
ठीक है जी।
नहीं तो हम तो देखिए, अगर हम कोई आ, राहु का तो काम कर नहीं रहे, या हम कोई जो है शुक्र का काम तो कर नहीं रहे, हम तो गुरु का काम कर रहे हैं, प्योर बुध गुरु मंगल इन्हीं को आपके सामने लेकर बैठा।
राहु पे आ गए।
तो भाई हम तो घुमा फिरा के वही काम करेंगे जिससे आपका फायदा हो। तो जो टॉपिक है, टॉपिक से भटक जाऊंगी तो फिर तो मैं अपने राहु को क्या कंट्रोल कर पाऊंगी।
हम्म। बिल्कुल,
घूम के कहीं भी चली जाऊं, आऊंगी वहीं जहां से चालू हुई थी।
वापस जहाँ से चालू हुए थे।
<laughs>
तो इसी घूमे हुए उसके ऊपर आज का एपिसोड हम यहाँ एंड करेंगे। मुझे बहुत मज़ा आया मैम आपके साथ, तो मुझे हमेशा मज़ा आता है। और अभी जी आपकी, मतलब मैं आप बताऊंगा, जब से हमने वो सूर्य वाला एपिसोड डाला था, लोगों ने इतने मैसेजेस किए हैं, भाई अब अगला कब बनाओगे, अगला कब बनाओगे। मैंने कहा अभी बनाऊंगा बनाऊंगा, टाइम थोड़ा सा बिजी चल रहे हैं सब लोग। तो आज बहुत मज़ा आया।
Thank you.
राहु के हमने ऊपर बात करी, नेक्स्ट हम लोग अगले प्लेनेट के ऊपर बात करेंगे, उसका भी मैं आपको बताऊंगा कि अब वो हम लोग कब करेंगे।
केतु पे बात करेंगे। और जैसे अभय ने अभी बारह ज्योतिर्लिंग बताए राहु के लिए, मैं आपको ऐसे बारह ठाकुर जी के स्थान बताऊंगी आपकी राशियों के हिसाब से, जो आपको केतु के टाइम पर जरूर विजिट करने चाहिए।
जी बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात, मैं एक फॉर्म डालूंगा, अगर आपको मैम से और अभय जी से ज्योतिष सीखना है तो आप वो फॉर्म फिल करिए और आप सीख सकते हैं बिल्कुल।
और इसी नोट पे आज का एपिसोड हम लोग ख़त्म करेंगे। थैंक यू सो मच आप दोनों के लिए। मैम आप ख़त्म भी, आप पिछला एपिसोड आपने शुरू किया था तो ख़त्म भी आप कर दो, और आप अपने ऑडियंस को भी बोल देना यार सब्सक्राइब कर दिया करो, भूल जाते हैं लोग।
हाँ, सब्सक्राइब कर दिया करो, सब्सक्राइब में कोई बुराई नहीं है। ज्ञान जहाँ से भी मिले, देखिए बेटा जी, अच्छी चीज़ें जहाँ से भी मिले ना, वैसे ही कलयुग अपनी एक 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 दिन अपनी चरम सीमा को बढ़ाता जा रहा है। ज्ञानी व्यक्ति मिलना ही बहुत मुश्किल है। कोई अगर आपके लिए एफर्ट्स कर रहा है और आपके लिए बार बार कोशिशें करके अच्छे ज्ञानी व्यक्ति को आपके सामने लाकर आपको कोई चीज़ दे रहा है, तो आपको डेफिनेटली उस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए। सब्सक्राइब तो बहुत आसान चीज़ है, इसमें तो कोई फीस नहीं लगती जैसे मेरी लगती है, <laughs> तो मेरा तो नहीं, चलो तरुण का तो भला करो, सब्सक्राइब करो, एक बात। और दूसरी बात, हम फिर मिलेंगे कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर ऑन tarun sharma show. <laughs> तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए।
बिल्कुल।
जय श्री कृष्ण जी।
जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा।